गुड इवनिंग। आज जो सेट प्रैक्टिस है उसमें हम साइंस के लगभग डेढ़ सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस करेंगे। जितना इम्पोर्टेंट प्रीलिम्स के लिए बिहार स्पेशल और करंट है, उतना ही स्पेशल साइंस भी है। तो ये साइंस का एक कंप्लीट सेट होगा जिसमें पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चंस साइंस और सारे टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। जुड़े हुए क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, कनेक्टेड क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। तो आप जवाब देंगे और जिसका आपका आंसर जिसका नहीं पता होगा आपको, वो आप कोशिश करेंगे कि नोट डाउन करते जाएं। पहला प्रश्न आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में मात्रकों की संख्या कितनी होती है? मात्रकों का जो एसआई यूनिट है उसमें जो मूल मात्रक होते हैं, मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है? फटाफट जवाब देते जाइए और जिन लोगों को बहुत ज्यादा वेट करना पड़ा उनसे क्षमा चाहेंगे, हम भी उतना ही परेशान थे, लगातार प्रयास कर रहे थे कि क्लास हो जाए, किंतु कुछ आ रही थी बार बार, बट अब कंटिन्यू है क्लास, सब कुछ सॉल्व हो गया। फटाफट जवाब देते जाएंगे आप। बिल्कुल सेवन आप आंसर लिख रहे हैं, आप में से ज्यादातर लोग, और सेवन सही आंसर है, करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही, सेवन आंसर होगा जी बिल्कुल। सेवन क्यों होगा आंसर ये भी जानना जरूरी है। जो सिस्टम इंटरनेशनल जिसको एसआई कहते हैं आप, एसआई का मतलब हो गया सिस्टम इंटरनेशनल या इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, उसमें सात मूल मात्रकों से मिलाकर के कुछ कुल बाईस व्युत्पन्न मात्रक डेवलप किए गए हैं। सेवन मेन यूनिट हैं और उनसे बाईस यूनिट डेवलप किए गए। और ऐसा यूनिट जो है इंटरनेशनल लेवल पर मान्य होता है। और ये सात कौन कौन है, कभी कभी इस पर भी क्वेश्चन बन जाता है। तो एक लंबाई है, लेंथ, जिसको आप इस एसआई यूनिट मीटर में मापते हैं। दूसरा द्रव्यमान है, मास, जिसको आप किलोग्राम में मापते हैं। तीसरा समय है, जिसको सेकंड में एसआई यूनिट में सेकंड में शो किया जाता है। टेम्परेचर का एसआई यूनिट केल्विन होता है, बहुत लोग डिग्री सेल्सियस लिखते हैं, बट एसआई यूनिट जो टेम्परेचर का है वो केल्विन है। और प्रकाशीय तीव्रता का कैंडेला है, इलेक्ट्रिक करंट का एम्पियर है, और पदार्थ की मात्रा का मोल है। तो ये सात हैं, यानी कि metre, kilogram, kelvin, second, candela, ampere और लास्ट में मोल। तो ये सेवन है। बहुत अच्छी बात है, आपको पता था, ठीक है। तो सात मात्रक हैं सिस्टम इंटरनेशनल के। कोशिश कर रहा हूं कि एक्सप्लेन भी बेहतर करता जाऊं। अगला क्वेश्चन है, बिल्कुल टेम्परेचर का केल्विन होता है और कभी-कभी एग्जाम में पूछता है और लोग डिग्री सेल्सियस लिख के चले आते हैं, तो याद रखिएगा टेम्परेचर केल्विन, लंबाई मीटर, द्रव्यमान किलोग्राम और ज्योति तीव्रता या प्रकाश तीव्रता का कैंडेला। ठीक है, अच्छा मोल क्लियर कर दीजिए आज तक। देखिए मोल क्या है, पदार्थ की मात्रा को दर्शाने के लिए सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट है मोल। ठीक है, पदार्थ की जो क्वांटिटी है, मैटर की जो क्वांटिटी है, उसके लिए एक यूनिट, जैसे लंबाई के लिए, ए, लंबाई के लिए मीटर है, वैसे ही क्वांटिटी ऑफ द मैटर को शो करने के लिए मोल, एम ओ एल मोल यूज किया जाता है। बहुत अच्छा, चलिए नेक्स्ट है, उस उपकरण का क्या नाम है जिसका उपयोग, आ, थोड़ा स्पेलिंग देख लीजिएगा, यहां पे स्पेलिंग थोड़ी गलती हो गई है। उस उपकरण का क्या नाम है जिसका उपयोग वैद्युत आवेश की उपस्थिति और मात्रा जानने के लिए किया जाता है? ठीक है, what is the name of the instrument that is used to detect the presence of magnitude of electric charge on a body? Typing में थोड़ा मिस्टेक है तो उसको मैनेज कीजिएगा थोड़ा। उस उपकरण का क्या नाम है जिसका उपयोग किसी वस्तु पर, ठीक है, यहां जिसका उपयोग किसी वस्तु पर है लिखा हुआ, किसी वस्तु पर। ऑप्शन है इलेक्ट्रोस्कोप, एडोस्कोप, इलेक्ट्रोमीटर, इवेपोरीमीटर। क्या है इसमें से? बिल्कुल सही जवाब है आपका। देखिए इलेक्ट्रोस्कोप एक ऐसा वैज्ञानिक उपकरण है जिसका उपयोग किया जाता है किसी वस्तु पर कितना चार्ज है, कितनी मात्रा में चार्ज है, चार्ज को पता लगाने के लिए किया जाता है, आवेश को पता लगाने के लिए किया जाता है। ठीक है, 1600 ईस्वी में ब्रिटिश चिकित्सक थे, आ, विलियम गिलबर्ट नाम था उनका, विलियम गिलबर्ट बर्सोरियम। आ, उन्होंने, गिलबर्ट ने बर्सोरियम नाम के सुइयों की मदद से इलेक्ट्रोस्कोप बनाया था सबसे पहले। उनका नाम विलियम गिलबर्ट था और 1600 में उन्होंने, ब्रिटिश चिकित्सक थे, उन्होंने इलेक्ट्रोस्कोप बनाया था। और ये जो इलेक्ट्रोस्कोप होता है, कूलम्ब इलेक्ट्रोस्टैटिक बल के आधार पर चार्ज का पता लगाता है, जो टेस्ट चार्ज की गति का कारण बनता है।
स्ट्रेस टेस्ट की मदद से चार्ज का पता लगता है। तो इलेक्ट्रोस्कोप को क्रूड वोल्ट मीटर माना जा सकता है, क्योंकि किसी वस्तु पर विद्युत आवेश उसकी कैपेसिटेंस के बराबर होता है, आपने पढ़ा होगा। तो कुल मिलाकर के यदि कभी कहीं क्वेश्चन हो कि इनमें से कौन क्रूड वोल्ट मीटर भी कहा जाता है, तो क्रूड वोल्ट मीटर इलेक्ट्रोस्कोप को कहा जाता है। ब्रिटिश चिकित्सक ने इसको, इसकी खोज की थी, ठीक है, 1600 में। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, जनरल क्वेश्चन है, आप कभी गलती नहीं करेंगे। bpsc ऐसे क्वेश्चंस पूछती है। प्रकाश की गति पूछती है कि अधिकतम किसमें होती है। देखिए कांच में टू इंटू टेन टू, कांच में two into ten to the power eight metre per second और पानी में two point two five, two point two five into ten to the power eight metre per second. हीरे में one point two four into ten to the power one point two four into ten to the power eight metre per second और वैक्यूम में, निर्वात में तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड। तो नो डाउट आपको क्लियर होगा कि वैक्यूम में सबसे ज्यादा गति ज्यादा होती है और यहां पे आपको पता लग गया होगा कि कांच से भी कम गति होती है हीरे में। प्रकाश की गति जो है डायमंड में और भी कम हो जाती है, ठीक है। डायमंड में 1.24 हो जाता है, जबकि कांच में two into ten to the power eight है। तो जानबूझ के मैंने यहां डायमंड वाला एग्जांपल दिया। bpsc चाहे तो यहां पे पास सकती है आपको, क्योंकि हम लोग ज्यादातर निर्वात में याद करते हैं, वैक्यूम में स्पीड ज्यादा होती है, ज्यादा से ज्यादा पानी में याद करते हैं कि 2.25 होती है, कांच में भी याद कर लेते हैं, बट डायमंड और कांच में से कम किसमें होता है, ज्यादा किसमें होता है, तो याद रखिएगा हीरे में, डायमंड में कम होता है। बिल्कुल बिल्कुल, आपने जो अपवर्तन लिखा है, अपवर्तन लिखने की कोशिश की है, तो जी डायमंड में सबसे कम। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कौन सी धातु विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है? देखिए आज की क्लास मेरे सब भाई बहनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। साइंस के डेढ़ सौ टॉप मोस्ट क्वेश्चन, जिसमें फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है और बायोलॉजी भी है। एक तरीके का क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस है ये, याद रखिएगा। पूछे हुए क्वेश्चंस ही ज्यादा हैं यहाँ पे और कुछ क्वेश्चंस नए भी हैं। सब लोग आंसर जरूर दीजिए। साइंस में हम मान के चलते हैं कि सब भाई बहन आंसर देंगे, बेहतर आंसर देंगे। और हाँ, चाहे दो घंटा लगे या पुनर्जन्म लेना पड़े, डेढ़ सौ का डेढ़ क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन कंप्लीट करके ही जाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम आगे चले जाएंगे, चाहे पांच लोग देख रहे हो या पचास लोग, ठीक है, उस मैटर नहीं है, ताकि बाद में रिवीजन हो सके।
तो कौन सी धातु विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है? इसमें ठीक ढंग से पढ़ के जाइएगा, bpsc पूछती है। बिल्कुल सही कहा आपने, चांदी। चांदी को ठीक से जान लीजिए, एक क्वेश्चन चांदी पे हो सकता है। तो जो चांदी है, silver, which metal is the best conductor of electricity? Answer आपका सिल्वर है। सिल्वर विद्युत का एक गुड कंडक्टर है और गुड कंडक्टर इसलिए है, क्यों है, क्यों है? इसलिए है क्योंकि अधिक संख्या में इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। जिस मेटल के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा वो ज्यादा विद्युत का बेहतर गुड कंडक्टर होगा, सुपर कंडक्टर होगा। और जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन जितने कम होंगे वो उतने ज्यादा बैड कंडक्टर होगा, या हो सकता है इंसुलेटर होगा, यानी कुचालक भी हो सकता है। तो जो कुचालक, अर्धचालक, सुचालक की बात करते हैं, कंडक्टर, उसमें भी गुड कंडक्टर और सुपर कंडक्टर की बात करते हैं, तो ये डिपेंड करता है कि उस मेटल में, उस पार्टिकुलर मेटल में नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है। तो देखिए, एक वस्तु के सुचालक होने के लिए उसमें विद्युत इलेक्ट्रॉन को स्थानांतरित करने में सक्षम होने की कैपेसिटी होनी चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी क्या है? ये मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, एक, एक गति है, गति, गतिशीलता होनी चाहिए इलेक्ट्रॉन्स की। तो एक धातु में जितने अधिक मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे उसकी चालकता उतनी अधिक होगी। मुक्त इलेक्ट्रॉन है यानी वो मूवमेंट करने की कैपेसिटी है। तो चांदी में, चांदी अन्य वस्तुओं की तुलना में महँगा ज्यादा होने के कारण कम यूज होता है इलेक्ट्री, इलेक्ट्रिक की दुनिया में, इलेक्ट्री, इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रॉनिक्स में। कारण क्या है कि महँगा ज्यादा है, बट, बट जो सैटेलाइट्स होते हैं या फिर जो हाई क्वालिटी के सर्किट बोर्ड होते हैं, इवन जो कंप्यूटर होता है उसमें भी यूज किया जाता है क्या, गोल्ड और यूज किया जाता है सिल्वर। कंप्यूटर वाले जो कबाड़ी खरीद के ले जाते हैं उसमें भी गोल्ड यूज किया जाता है। एक बच्चे का सलाह है, सलाह तो मैं सुन लेता हूं लेकिन निर्णय मैं खुद लेता हूं। मैं आपसे भी कहूँगा सुनिए सबकी, करिए खुद की, ठीक है, क्योंकि सुनाने वाले जो होंगे बहुत तरह की सलाह देंगे, उन सलाहों में आप अपनी क्षमता जरूर देख लीजिएगा। घटना चक्र से bpsc क्लियर किया जा सकता है। bpsc सिर्फ और सिर्फ अपने आत्मबल को बढ़ा के क्लियर किया जा सकता है। किसी भी घटना, किसी दुर्घटना या फिर शुभ घटना से कुछ नहीं होता। कभी-कभी घटना से घटना घट भी जाती है। उत्तर प्रदेश के पीसीएस में एक बार ऐसी ही घटना घट गई थी। तो आप किसी एक पे आप अपनी डिपेंडेंसी क्यों रखते हैं? मैं तो खुद अपने भाई बहनों को, मैं अपनी छोटी बहन को भी कहता हूँ, डिपेंडेंसी क्रिएट मत करो, अपने अंदर कैपेसिटी पैदा करो, अपना नोट्स बनाओ, मदद लो आप, ठीक है। साउंड की प्रॉब्लम, कमाल हो गया साहब, आज साउंड की भी प्रॉब्लम हो गई।
साउंड की प्रॉब्लम है क्या किसी और बच्चे को? हाँ, ये आपने सही कहा, एनसीईआरटी से क्वेश्चन आता है। चलिए चलिए ठीक है। कभी कभी क्या होता है, बच्चा comment करता है तो वो क्लास सोच में पड़ जाती है। कोशिश कीजिए पहले अपना चेक कर लीजिए पूरी तरह, अदरवाइज मैं डिस्टर्ब होऊँगा तो सब डिस्टर्ब हो जाएँगे। ठीक है, अपनी तरफ से पूरी जाँच लीजिएगा। आगे से देखिए, मैं सीरियसली सबको ध्यान देता हूं, खास करके पुराने जो मेरे भाई बहन हैं उनके कमेंट्स को मैं बहुत सीरियसली लेता हूं, और जो आते जाते राम, आया राम, गया राम, हाय राम हैं, हम उनके कमेंट्स को सीरियसली नहीं लेते, बिल्कुल नहीं लेते। तो इसमें से जो बच्चा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप एक बार फिर से ऑफ करके फिर से ऑन आइए, हो सकता है फिर ठीक हो जाए। चलिए, पहचान जाता हूं, आप में से ज्यादातर लोगों को मैं पहचान चुका हूं जो रेगुलरली मेरे पे पढ़ने आते हैं। चलिए आगे चलते हैं। तो चांदी का हम डिस्कस कर रहे थे, चांदी को, चांदी की तुलना में तांबा जो है कम प्रवाहकीय होता है, उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन कम होता है, लेकिन तांबा सस्ता होता है, इसलिए तांबा का इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री, इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज्यादा यूटिलाइजेशन होता है, खास करके घरेलू उपकरणों में एक कंडक्टर के रूप में कॉपर ज्यादा यूज होता है एज कंपेयर एज चांदी, बिकॉज चांदी महँगा है। इसके अलावा सोना तो और भी महँगा है। तो सोना, एल्यूमिनियम, पीतल, स्टील, ये सब यूज किया जा सकता है इलेक्ट्रॉनिक्स में, बट बेस्ट जो है वो कॉपर है जो ज्यादा यूज होता है। एक रेडियोधर्मी पदार्थ क्या उत्सर्जित नहीं करता? Radioactive substances does not emit. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के आ, जो केमिस्ट्री का जो डिपार्टमेंट है उसमें एक बार एक कबाड़ी वाला कबाड़ी खरीदने गया था और उसकी डेथ हो गई थी। घटना दुर्घटना कोई चर्चा कर रहे थे तो मैं सुन रहा था, और उसकी डेथ इसलिए हुई थी क्योंकि कचड़े में कुछ रेडियो एक्टिव मटेरियल था जिसके कारण रेडिएशन के शिकार होने से वो डेथ हो गया था। तो रेडिएशन में आखिर होता क्या है? रेडियो एक्टिव एलिमेंट ऐसा क्या छोड़ता है? झारखंड में कुआँ हुआ करता था जिसका नाम था जादूगुड़ा। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम इलाके में घाटशिला एक जगह है, उसके पास एक कुआँ था जिसका नाम था जादूगुड़ा। अंग्रेज के जमाने में जब अंग्रेजों को पता चला कि एक ऐसा कुआँ है जिसमें देवी रहती है और जो उसमें देखता है वो अंधा हो जाता है, तो अंग्रेजों ने अपने साइंटिस्ट की मदद से कुछ सेफ्टी सुरक्षा वाला चश्मा के साथ उस कुएँ में झांका तो पता चला उसमें यूरेनियम था। तो झारखंड में आज यूरेनियम का जो खान है पूरी तरह से प्रोटेक्टेड है एरिया, वो कभी जादूगुरा हुआ करता था, जादुई कुआँ हुआ करता था, उस कुएँ में जो झांकता था अंधा हो जाता था। तो एक क्वेश्चन है कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट मटेरियल जो होता है क्या क्या रिलीज करता है? आंसर जल्दी दीजिएगा। देखिए, जो भी रेडियो एक्टिव होता है वह एनर्जी के को, शुद्ध एनर्जी को रिलीज करता रहता है। और, और ये जो शुद्ध एनर्जी है जिसको आप रेडिएशन कहते हैं, ये विद्युत चुंबकीय विकिरण के रूप में होता है। और विकिरण के दूसरे रूप को आप कण विकिरण भी कहते हैं। ये तेज गति, गति वाला सूक्ष्म कण होता है, इसमें एनर्जी भी होता है और इसमें मास भी होता है। रेडियो एक्टिव मटेरियल उनको कहते हैं जो नेचुरली धीरे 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 उनका क्षय होता रहता है और आसपास वो रेडिएशन रिलीज करता है। अब बात करें कि इनसे क्या मुक्त होता है और क्या नहीं मुक्त होता है, तो इससे अल्फा जो पॉजिटिव चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज जो होता है वो अल्फा होता है। जो पॉजिटिव चार्ज रिलीज होता है वो अल्फा होता है, जो नेगेटिव चार्ज रिलीज होता है वो बीटा होता है, और जो गामा किरण होता है और एक्स किरण होता है, बीटा नेगेटिवली चार्ज होता है, गामा और एक्स किरण जो होता है उस पर कोई चार्ज तो नहीं होता, ठीक है, नो चार्ज होता है वो, लेकिन इनमें क्षमता सबसे ज्यादा बेधन करने की, काटने की क्षमता इसमें होती है गामा किरणों में। अब यहां पे क्वेश्चन है कि आंसर क्या होगा। बिल्कुल जो लोग एक्स रे को आप कह रहे हैं नहीं होगा, गामा रे या एक्स रे दोनों उत्सर्जित होता है, ठीक है। तो यहां नो शब्द पे मत जाइए आप, आप सिर्फ ये देख लीजिए कि इसका उत्तर होगा ई, इसका उत्तर ई होगा, विकल्प ई सही है क्योंकि सब के सब उत्सर्जित होते हैं। अल्फा भी निकलता है, बीटा भी निकलता है, गामा भी निकलता है, ये तीनों तो कंफर्म है, और एक्सरे भी निकलता है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। अगला पॉइंट है लेजर। लेजर किस वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है? जो लेजर है वह किस वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है? जी बिल्कुल, एक्सरे भी रिलीज होता है उसमें। बहुत ऐसे क्वेश्चंस का कलेक्शन है मेरे भाई जो आपको bpsc में दो क्वेश्चन के दर्शन करा जाएंगे या इनसे जुड़ा मिलता जुलता प्रश्न दिखेगा। तो अपनी एक बेहतर समझ क्लियर करना, लेजर निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है? आप डी आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, डी आंसर दे रहे हैं, ज्यादातर लोग डी आंसर दे रहे हैं, डी बिल्कुल सही है। सबसे पहले तो bpsc के स्टूडेंट होने के नाते लेजर का फुल फॉर्म जान लो, क्योंकि कभी-कभी bpsc को फुल फॉर्म पूछने की भी आदत होती है। तो लेजर का फुल फॉर्म होता क्या है, लेजर का पूर्ण रूप होता क्या है?
अरविंद कुमार जी हैं, कह रहे हैं कि क्लियर नहीं आ रहा है। सर आप आ, थोड़ा सा चेंज कीजिए अपना सेटिंग में जा करके, क्वालिटी जो है वीडियो की 360 कर सकते हैं, हो सकता है उसमें आ जाए। अपनी ओर से तो मेरी पूरी कोशिश है कि आपको दिखे। लेजर विकिरण के उद्दीप्त उत्सर्जन के द्वारा प्रकाश का एक आवर्धन है। हिंदी में बात कर रहा हूं। Light amplificationally stimulation emission of radiation, इसका हिंदी है विकिरण के उद्दीप्त उत्सर्जन द्वारा प्रकाश प्रवर्धन। बचपन में आपने लेजर बहुत खेले हैं, वो लाल रंग का जो लाइट होता था जिसमें दिल बना होता था और आप अपने छत से बहुत दूर तलक के छत पे दीवारों पे वो केरा करते थे, वो रेड लाइट, वो लेजर लाइट ही है, कलम टाइप का आता था ऐसे छोटा सा। तो बच्चे बिहार वाले तो इस मामले में काफी आगे हैं। तो इसका आंसर है, कंफर्म आंसर देख लीजिए किस पे काम करता है ये। डी सही कहा आपने। ये विद्युत चुंबकीय विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन पर प्रकाश प्रवर्धन करने वाला एक एम्प्लीकेशन है। Optimal amplification based on the stimulated emissions of electromagnetic radiation is laser. कब बना लेजर, कब एस्टैब्लिश हुआ, कब मतलब खोज कब हुआ? 1957 में। 1957 में लेजर की खोज हुई और खोज करने वाला जो पर्सन था, लेजर की खोज करने वाला, bpsc ये भी पूछ देगी, उसका नाम था गॉर्डन गोल्ड। नाम था गॉर्डन गोल्ड, नाम था उस साइंटिस्ट का जिसने लेजर की खोज की 1957 में। 1957 में इसकी खोज की। एक ऐसा उपकरण है जिसमें विशेष तरंगदैर्ध्य में प्रकाश का उत्सर्जन करने के लिए परमाणुओं या अणुओं को उत्तेजित किया जाता है और जब वो उत्तेजित होते हैं तो प्रकाश में वृद्धि करते हैं और प्रकाश में वृद्धि करते हैं तो आमतौर पर विकिरण के रूप में बहुत ही संकीर्ण बीम की तरह आगे की ओर जाता है, बीम लाइट की तरह, रोशनी का एक बीम की तरह आगे जाता है। आमतौर पर ये जो उत्सर्जन होता है या तो इंफ्रारेड के फॉर्म में होता है या फिर दृश्य प्रकाश के रूप में भी हो सकता है या फिर अल्ट्रावायलेट के रूप में भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन मेनली इसमें क्या-क्या मिक्सअप होता है, इंफ्रारेड आपको दिख जाता है जो रेड लाइट होती है, इसके अलावा भी इंफ्रारेड के अलावा इसमें दृश्य प्रकाश और अल्ट्रावायलेट यूवी रेज भी इसमें शामिल होता है। कई तरह के लेजर होते हैं। अगले प्रश्न पे आता हूं, नेक्स्ट। नए लोग जो पूछ रहे हैं कुछ क्वेश्चंस, आप जरूर <laughs> नए लोग जो प्रश्न पूछ रहे हैं उनका आंसर आप लोग दे दीजिए। एक भाई आए हैं, वॉरियर क्लास है इनका, कह रहे हैं सर रोज चलेगी क्लास। जी भाई मेरे, रोज ही क्लास चलती है हमारे पास। हवाई जहाज में यात्रा के दौरान पेन की स्याही बाहर आने का मुख्य कारण क्या है?
थ्री इडियट मूवी में आ, वायरस होते हैं इंजीनियर साहब, वो बताते हैं कि भाई फाउंटेन पेन, और फिर वो आमिर खान जो है वो पूछता है कि क्या पेंसिल नहीं थी उस जमाने में। यहां एक क्वेश्चन bpsc आपसे पूछ सकती है फाउंटेन पेन से रिलेटेड, फाउंटेन पेन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकती है bpsc. देखिए, हवाई जहाज में यात्रा के दौरान पेन की स्याही बाहर आने का मुख्य कारण क्या है? जमीन से हवाई जहाज की ऊंचाई, वायुदाब में कमी, द्रव का पृष्ठ तनाव, वायुदाब में वृद्धि। क्या है आंसर? जैसे जैसे हवाई जहाज ऊपर जाता है तो वायुदाब ऊंचाई के साथ कम होता जाता है। वो जो मोहतरमा होती हैं, आ, इंडिगो के अंदर आपने देखा होगा, मेरी भी एक चुटकी है मानसी यादव, तो वो ब्लू ब्लू कपड़े में जो आप ऊपर आपको समझाती हैं कि दो द्वार इधर हैं, दो द्वार उधर हैं, जिधर भी है, तो वो बताते हैं कि यदि केबिन में वायु का दबाव कम हो जाए तो आप यहां से एक निकलेगा ऑक्सीजन लेने वाला, आप ऐसे ऐसे ऑक्सीजन ले सकते हैं। मुझे नहीं आता, मैं ट्रेन नहीं हूं, मैं बस बता रहा हूं। तो जब हवाई जहाज ऊपर उठता है तो वायुदाब कम होता जाता है, क्योंकि पेन के अंदर मौजूद स्याही पृथ्वी की सतह पर मौजूद वायुदाब के अनुसार भरी जाती है। इसलिए जैसे जैसे हवाई जहाज ऊपर जाता है, पेन के अंदर का दाब बाहर से अधिक होता है, स्याही दाब के बराबर करने के लिए बाहर आ जाती है। और जब स्याही बाहर आती है तो कपड़ा बहुत खूबसूरत लगने लगता है या बैग में बहुत खूबसूरत डिजाइन बन जाता है। तो हवाई जहाज में यदि यात्रा कर रहे हैं तो पेन की स्याही वाला पेन जो है वो आप कोशिश करें कि नेगलेक्ट करें, अदरवाइज वो स्याही जो होगी बाहर आएगी। तो वायुदाब में कमी मुख्य कारण है। और पृथ्वी की सतह से जब हवाई जहाज ऊपर उठता है तो ये ऊंचाई के परिणाम स्वरूप होता है। यहां पे उत्तर चुनने में बहुत लोग फंस जाएंगे। इस क्वेश्चन को ठीक से देखिएगा, क्वेश्चन को ठीक से देखिएगा कि जो हाइट है, what causes the ink of the pen to come out while traveling on an airplane। तो एक आंसर तो ये भी है, height of the airplane from the ground, एक ही आंसर ये भी है। और दूसरा आंसर ये भी है, क्या? डिक्रीज, डिक्रीज इन प्रेशर, यानी यहां दो उत्तर है और इस हिसाब से आंसर ई हो जाएगा, एक से अधिक। मैं आपको bpsc के मजाक से भी रूबरू कराते जाऊंगा कि बहुत होशो हवास में बेटा आंसर चुनने वाली बात है। जो भी भाई बहन हो, जो छोटे भाई बहन हो उनको कह रहा हूं, बड़े लोग तो समझदार होते हैं, ठीक है, बड़े लोग समझदार होते हैं, वो ध्यान रखते हैं। देखो ऑप्शंस ऐसा बनाया गया है कि आपको इसका पूरा लॉजिक समझ में आना चाहिए।
वायुदाब में कमी यदि आप लिखते हो तो ये क्यों आती है? जब जमीन से हवाई जहाज की ऊंचाई बढ़ती है, तो दोनों आंसर होगा ना। यदि हवाई जहाज नीचे लैंड किया हुआ है और वहां आप बैठे हो तो थोड़ी ना स्याही बाहर आएगी, तो ई आंसर होगा, आप फंसना मत, ठीक है। <laughs> ये सौरभ राज जी ज्ञानी हो रहे हैं थोड़ा भाई, ठीक है। मुख्य कारण पूछ रहा है भाई मेरे, इससे थोड़ा ऊपर उठ जाओ, ऊपर उठ जाओ। मुख्य कारण दोनों है, ये दोनों कारण मुख्य है, ठीक है। इससे थोड़ा अप होना पड़ेगा। आप सोच रहे हो कि मुख्य कारण पूछ रहा है का मतलब एकदम एग्जैक्ट वायुदाब में कमी, लेकिन वायुदाब में कमी के अलावा एक कारण यह भी है, प्लेन की बात कर रहा है और प्लेन ऊंचाई पर होगा तभी वायुदाब में कमी होगी, तो आपको दोनों उत्तर देख के देना होगा, ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। जब वो कह रहा है कि उपयुक्त में से एक से अधिक होगा तो दोनों उत्तर होगा। जानबूझ के मैंने इस पर चर्चा की ताकि आप फंसो मत और पूरे होश में आंसर दो। ई आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। न्यूट्रॉन के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is are is or are not correct about neutron? Not correct about neutron. चलिए जल्दी जवाब दीजिए। जिनका गलत हो रहा है बड़े भाग्यशाली हैं कि समय रहते उनको पता चल रहा है कि हाँ भाई ये चीज पढ़ना था, और जिनका सही हो रहा है वो भी अच्छे हैं कि उनका रिवीजन हो जा रहा है। हमेशा चीजों को पॉजिटिव वे में लीजिए। ईश्वरम यह करोति सशोभनम भवति का भाव रखिए। ईश्वर जो करता है अच्छे के लिए करता है। यदि ब्रेकअप हो जाए तो खुश होइए कि बढ़िया हुआ, पाला छूटा। और यदि पैचअप के साथ विवाह भी हो रहा है तो भी बढ़िया हुआ, जिसको चुने थे वही मिल गया। ऐसे भाव से जीवन जीना पड़ेगा आपको तो दुख कम होगा। चलिए आगे चलते हैं। आंसर होगा न्यूट्रॉन से रिलेटेड आंसर बी आंसर होगा। यहां पे ध्यान देना, यह एक परमाणु कण है, ठीक है। क्योंकि न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है। It, it does have any net electric charge associated with them, नहीं, कोई चार्ज नहीं होता है। अच्छा सही नहीं है पूछ रहा है, माफ करना भाई थोड़ा। और it does have any net electric charge associated, does not have होगा यहां पे। कौन सा सही नहीं है, तो कौन सा सही नहीं है पूछ रहा है।
It is thermic particle. Neutron का द्रव्यमान प्रोटॉन से थोड़ा अधिक होता है। इसकी खोज जेम्स चैडविक ने की। जेम्स चैडविक ने की, ये तो सही है। द्रव्यमान न्यूट्रॉन से थोड़ा ज्यादा होता है, ये भी सही है। परमाणु कण है, ये भी सही है। लेकिन यहाँ इंग्लिश में कुछ और लिख लिया है, हिंदी में कुछ और लिखा हुआ है। थोड़ा सुन लीजिए क्या है यहाँ पे। देखिए, न्यूट्रॉन जो है परमाणु नाभिक के प्राइमरी पार्ट में से एक है, प्राइमरी कंपोजिशन में से एक है। हर एक परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन होता ही होता है। अब एक दो एक्सेप्शनल केस की बात नहीं करूंगा। तो बी जो है परमाणु नाभिक के प्राइमरी घटक में से है। और आ, दूसरा क्या है, न्यूट्रॉन के साथ जुड़ा हुआ कोई शुद्ध विद्युत आवेश नहीं होता। ये सही है, न्यूट्रॉन के साथ जुड़ा हुआ कोई शुद्ध विद्युत आवेश नहीं होता है, ये न्यूट्रल होता है, इसलिए न्यूट्रॉन है, ना पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है। इसका द्रव्यमान प्रोटॉन से थोड़ा ज्यादा होता है। याद रखिएगा, जिस नाभिक में जितना ज्यादा न्यूट्रॉन होता है वो नाभिक उतना ज्यादा भारी होता है। न्यूक्लियर, जिस, जिस न्यूक्लियस, न्यूक्लियर में जितना ज्यादा, जैसे यूरेनियम का नाभिक भारी होता है, क्यों होता है, या थोरियम का नाभिक भारी होता है क्योंकि उसमें न्यूट्रॉन ज्यादा होता है, तो न्यूट्रॉन जो है भारी कर देता है नाभिक को। तो द्रव्यमान प्रोटॉन से थोड़ा अधिक होता है। एक परमाणु में सभी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर छोटा परमाणु नाभिक बनाते हैं जो सामूहिक रूप से न्यूक्लियॉन कहलाता है, और साथ ही दोनों एक समान व्यवहार करते हैं, भले ही एक पे चार्ज पॉजिटिव है और एक पे चार्ज नहीं है, मतलब न्यूट्रल है। न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग एक परमाणु द्रव्यमान इकाई में मापा जाता है, जिसको एएमयू कहते हैं। 1932 में जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी, और, अ, विज्ञान की वह शाखा जो न्यूट्रॉन के गुणों का अध्ययन करती है उसको कहते हैं, अ, परमाणु भौतिकी, जिसमें कि सूक्ष्म अणु और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ इसको परिभाषित किया जाता है। तो यहां पे जो इसका आंसर होगा क्या, न्यूट्रॉन सूक्ष्माणु है, और सूक्ष्माणु का मतलब आप इसको परमाणु कण नहीं कह सकते हैं, परमाणु से भी सूक्ष्म है। न्यूट्रॉन जो है परमाणु से भी सूक्ष्म है। ठीक है, चलिए इस ये क्वेश्चन का थोड़ा ऑप्शन सेटिंग गड़बड़ है, इसलिए मैं इसका ऑप्शन थोड़ा जो इंग्लिश में है वो अलग लिखा हुआ है, हिंदी में थोड़ा अलग लिखा हुआ है, तो ऑप्शन को करेक्ट करने की आवश्यकता है। हाँ, इसका ऑप्शन है इंग्लिश में लिखा हुआ, मैं थोड़ा चेक कर लेता हूं कहां क्या क्या लिखा हुआ है। हम्म। It does not have any net electric charge associated with him. It is an atomic particle. It is an atomic है।
एटॉमिक पार्टिकल। चलिए इसके बारे में काफी विस्तार से बात कर लिए। कौन सही नहीं है तो सारे सही हैं। बी जो है वो इसलिए सही नहीं है क्योंकि एटॉम से भी छोटा होता है ये, यानी एटॉम को बनाने वाला पार्टिकल। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? जल्दी बताएँगे। हाँ, उस क्वेश्चन में थोड़ा मिसप्रिंट था। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? Which is an example of a chemical change among the following? Melting of ice, dissolving sugar in water, and melting of wax and cooking of food. And none of these. फटाफट जवाब दीजिए। हाँ बिल्कुल एटॉमिक नहीं है, सब एटॉमिक है। अनुक अंक क्या नाम है, अनुक्षा, अनुक्षा कुमारी सही कहा आपने, एटॉमिक नहीं है वो सब एटॉमिक पार्टिकल है। न्यूट्रॉन सब एटॉमिक पार्टिकल है, बिल्कुल सही कहा आपने। आप सबका उत्तर ई है यहां पे और आंसर होगा डी, डी आंसर होगा। पूछा, पूछ रहा है कि कौन रासायनिक परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है। रासायनिक परिवर्तन भोजन का पकना है, याद रखिएगा। कुकिंग जो आप करते हैं और जो वैरायटी ऑफ स्वाद लाते हैं वो केमिकल रिएक्शन का एग्जाम्पल है, रासायनिक परिवर्तन का एग्जाम्पल है। और बाकी जो है बर्फ का पिघलना, पानी में चीनी घुलना, मोम का पिघलना, ये सब के सब ना फिजिकल चेंज है, फिजिकल चेंज है, ये भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। और बाकी खाना पकाना, भोजन का पकना, वो रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। उसमें मॉलिक्यूल्स जो हैं, केमिकल मॉलिक्यूल्स, उनके बीच एक्सचेंज और उनके बीच रिएक्शन होता है, ठीक है। तो बात मैं ये कह रहा था आपसे कि भौतिक परिवर्तन केवल किसी पदार्थ की स्थिति बदलता है, उसके केमिकल स्ट्रक्चर में कोई बदलाव नहीं लाता है। जबकि केमिकल रिएक्शन का मतलब है कि उस सब्सटेंस, उस पार्टिकल, जो भी पदार्थ है, मैटर है, उसका जो केमिकल इक्वेशन है वो चेंज हो जाता है। और केमिकल इक्वेशन जब चेंज होता है, जैसे आप प्रोटीन कंज्यूम करते हैं, वो एमिनो एसिड में कन्फर्म, ये कन्वर्ट हो जाता है। फैट कंज्यूम करते हैं, वो फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। अंदर जब डाइजेस्ट होता है तो फिर लास्ट में जाके एटीपी एनर्जी में कन्वर्ट होता है। तो भोजन जो अंदर जाके आपके बॉडी के अंदर भी और जो कुकर में बनाते हैं उसमें भी, वहां पे भी एक तरीके से होता क्या है, उसका केमिकल चेंज हो जाता है, उसकी केमिकल संरचना जो है, केमिकल स्ट्रक्चर बदल जाता है। तो भोजन पकाना भी रासायनिक परिवर्तन है और अंदर पकना भी, पचना भी एक रासायनिक परिवर्तन है।
भूपर्पटी में पाए जाने वाले तत्वों का अवरोही क्रम क्या है? Which is the correct decreasing order of element found in the earth crust. सबसे ऊपर क्या पाया जाता है? ठीक है, मोम का पिघलना एक भौतिक सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होता है, केमिकल चेंजेस नहीं होता है। मोमबत्ती का जलना एक केमिकल चेंज है, बिकॉज मोमबत्ती जब जलता है तो वो ऑक्सीजन के एब्सेंस प्रेजेंस में वो एक दहन की क्रिया करता है, वो अलग केस है। यहाँ पिघलने की बात हो रही है, तो पिघलना एक भौतिक परिवर्तन है। मोम का पिघलना सॉलिड से लिक्विड में आया, अब जलना वो अलग केमिकल चेंजेस है, बिल्कुल सही पॉइंट है हमारा। भूपर्पटी में पाए जाने वाले तत्वों का अवरोही क्रम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है, और ये bpsc पूछती है कि सबसे ऊपर कौन सा एलिमेंट मिलेगा, उसके नीचे कौन, उसके नीचे कौन, उसके नीचे कौन, सबसे नीचे कौन। इस पर चर्चा कर लेते हैं जी। देखिए, पृथ्वी की भूपर्पटी में लगभग 200 प्रकार के खनिज मिलते हैं और 99% खनिज केवल 8 तत्वों के बने हुए हैं, और यही आठों ऊपर से नीचे क्रस्ट में आपको मिलता है। 8 की बाहुलता ज्यादा है, ये मेजोरिटी वाले हैं। तो अर्थ के क्रस्ट में सबसे ऊपर पाया जाता है ऑक्सीजन। सोनल जी कह रही हैं कि मोम का जो पिघलना है वो रासायनिक परिवर्तन कह रही हैं, ये आंशिक रूप से भौतिक परिवर्तन कह रही हैं। बहन मेरी ठीक से देखना, मोम पिघलने के बाद भी मोम ही रहता है और उसका कोई केमिकल स्ट्रक्चर नहीं बदलता। ठीक है, केमिकल जब मैं रासायनिक संरचना नहीं बदलेगा तो उसको केमिकल इक्वेशन, जलना, मोम जब जलता है तब उसका chemical reaction change, chemical structure change होता है। केवल वो सॉलिड से लिक्विड में बदला तो उसमें कोई केमिकल चेंज नहीं आता है। तो पढ़िएगा एक बार, देख लीजिएगा, यदि आप सही हो तो हमें भी बताइएगा ताकि हम भाई बहन भी इसको सही कर सकें। ठीक है, हम्म। अगले पॉइंट पे आते हैं। ऑक्सीजन जो है सबसे हल्का है तो सबसे ऊपर होता है। ऑक्सीजन के ठीक नीचे सिलिकॉन होता है, उसके नीचे एल्यूमिनियम, उसके नीचे आयरन, उसके नीचे कैल्शियम। तो जो क्रम है अवरोही क्रम में यानी डिक्रीजिंग ऑर्डर में, वो है यहां पे जो अवेलेबल पॉइंट है इसमें आंसर है ए। ऑक्सीजन सबसे ऊपर होता है, उसके बाद aluminium, then sodium, then magnesium. और आठों तत्वों का एक क्रम यदि लिखना चाहें आप तो लिख लीजिए ऑक्सीजन, जो अपर क्रस्ट का जो क्रस्ट का जो ऊपरी एरिया है वहां ऑक्सीजन मिलेगा 46.6% के लगभग, और जो सिलिकॉन होगा वो 27.7% तक, एल्यूमिनियम 8.1% और लोहा 5.0%, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। एक बच्चा है जो एक ही चीज बार-बार लिख रहा है, तो जो भी मॉडरेटर हैं उनको आ, बता दिया एक बार कि क्लास रोज होती है, अब उनको थोड़ा ये कर दीजिए, ब्लॉक कर दीजिए उनको प्लीज। जो लोग समझदार हैं वो रुकें और बाकी जिनकी समझदारी में थोड़ी कमी है वो ना रुकें। हम बिल्कुल नहीं चाहते कि यहाँ पे बस भीड़ लगे और दिखे, या कोई जरूरी नहीं कि वन के एक साथ लाइव हो, दस पंद्रह भी रहे तो चलेगा, बट वो लोग हों जो रिजल्ट दें, रिजल्ट वाले लोग, और उनकी बातें मैं सुनता भी हूं, ठीक है। जो लोग रिजल्ट वाले हैं, मैं चाहता हूं कि बस जो साथ पढ़ रहे हैं उनका रिजल्ट हो, डिस्टर्बिंग एलिमेंट ना आए ऊपर वाला, ठीक है। अगले पॉइंट पे आते हैं। एक बार में समझिए कि क्या कहा जा रहा है। पटाखों में जो पीला रंग है किसके कारण होता है? पटाखों में पीला रंग किसके कारण होता है? देखो पटाखे में तरह तरह के रंग आप देखते होगे, आप ग्रीन देखते हो, कहीं कहीं आप आ, पीला रंग भी देखते हो। तो पटाखों का जो कलर होता है ना, उसमें यूज किए हुए केमिकल पे डिपेंड करता है। और ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि पटाखों में जो पीला रंग है किसके कारण होता है, या फिर जो दूसरा और भी कई रंग हैं पटाखों में आ, लाल रंग किसके कारण होता है, या पटाखे में नीला रंग किसके कारण होता है, या पटाखे में हरा रंग किसके कारण होता है। तो मैं सब बता देता हूं, कहीं कॉपी पेन हो तो लिख लीजिएगा आप लोग। देखिए पटाखे में रंग लाने के लिए एक्चुअल में मेटल सॉल्ट यूज किया जाता है। कहीं पे लिख लीजिए, पटाखों में रंग लाने के लिए हम क्या यूज करते हैं? मेटल सॉल्ट यूज किया जाता है। अब मेटल सॉल्ट क्या है? आप, आप कई लोग पूछ रहे होंगे, मन में आ रहा होगा मेटल सॉल्ट क्या है। तो मेटल के केमिकल रिएक्शन से जो वो सॉल्ट जनरेट करता है, ठीक है, वो मेटल सॉल्ट कहलाता है। इनमें से अलग-अलग मेटल सॉल्ट का यूज अलग-अलग कलर के लिए होता है। ये क्लोराइड, कार्बोनेट, नाइट्रेट, क्लोराइड, ये सब मेटल सॉल्ट, ये सारे के सारे मेटल सॉल्ट हैं। लेकिन भाई कौन सा मेटल, मेटल सॉल्ट कौन सा कलर देगा आपके पटाखे को? रावण बनाने वाला जो आता है ना पटाखा स्पेशलिस्ट, उनको पता होता है कि कौन सा कलर देगा। आप लिख लीजिए कहीं पे, ठीक है। यह सॉल्ट टेबल सॉल्ट नहीं होता, जो नमक आप खाते हैं वो नहीं होता। ये टेबल सॉल्ट देने से कोई कलर नहीं आने वाला। ऐसा नहीं कि कल बारूद में टेबल सॉल्ट देके आग लगा के देखना, नहीं, जो हम नमक खाते हैं वो अलग होता है, ठीक है। और ये जो सॉल्ट होता है थोड़ा अलग होता है, ठीक है, ये मेटल सॉल्ट होता है।
अब मेटल सॉल्ट को जब हम जलाते हैं पटाखों के साथ तो कलर क्रिएट करता है। जैसे आमतौर पे पटाखे में जो यूज होता है ना मेटल सॉल्ट, लाल रंग के लिए स्ट्रोंटियम कार्बोनेट। जब स्ट्रोंटियम कार्बोनेट यूज करेंगे तो ये कौन सा कलर देगा? कौन सा कलर देगा? ये लाल कलर देगा। पटाखे में यदि स्ट्रोंटियम कार्बोनेट देंगे तो लाल कलर देगा, और यदि कैल्शियम क्लोराइड यूज कर लेंगे, कैल्शियम क्लोराइड यूज करेंगे तो ये कौन सा कलर देगा? ये नारंगी कलर देगा। कैल्शियम कौन सा कलर देगा? नारंगी कलर देगा यदि हम कैल्शियम क्लोराइड यूज करेंगे। और सोडियम नाइट्रेट यूज करेंगे तो, सोडियम नाइट्रेट यूज करेंगे तो भाई पीला रंग देगा। तो यहाँ पे आंसर यही है कि सोडियम नाइट्रेट यूज करेंगे, सोडियम नाइट्रेट को पटाखे में डालेंगे तो वो पीला रंग रोशनी देगा, ठीक है, पीला देगा। और यदि हम बेरियम क्लोराइड डाल दिए तो हरा देगा भाई, हरा देगा, ठीक है। बेरियम क्लोराइड यदि मिला हुआ है बारूद के साथ तो ये ग्रीन कलर की रोशनी देगा, ये ग्रीन कलर की रोशनी देगा। तो पटाखे में जो डिफरेंट डिफरेंट कलर आता है वो कलर बेसिकली यूज किया जाता है आ, मेटल सॉल्ट के थ्रू। एक भाई लिख रहा है नीला, देखो नीला कलर आता है कॉपर क्लोराइड से। यदि पटाखे के अंदर कॉपर क्लोराइड नाम का मेटल सॉल्ट तुम डालोगे भाई मेरे, तो वो देगा तुम्हारे पटाखे को नीला रंग, नीला कलर। तो नीला कलर कॉपर क्लोराइड के कारण, और लाल रंग पटाखे में आएगा स्ट्रोंटियम कार्बोनेट के थ्रू, और नारंगी कैल्शियम क्लोराइड से, और पीला सोडियम नाइट्रेट से, और बेरियम बेरियम क्लोराइड से हरा कलर आता है। याद ना रहे तो कोई बात नहीं है, एक दो बार लिखेंगे याद रह जाएगा। चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं। और बैगनी रंग के पटाखे बनाने के लिए भी स्ट्रेंटियम का यूज किया जाता है। बैगनी रंग का पटाखा बनाने के लिए आमतौर पर स्ट्रेंटियम और कॉपर दोनों को मिला दिया जाता है। जब कॉपर क्लोराइड और स्ट्रेंटियम कार्बोनेट को मिला देते हैं और मिक्स करके पटाखे में डालते हैं तो बैगनी रंग हो जाता है। तो कई तरह के चीजें यूज होती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। कई चीजें यूज होती हैं पटाखे में। पोटेशियम नाइट्रेट होता है, सल्फर होता है, चारकोल होता है पटाखा जलाने के लिए। इसके अलावा जो नाइट्रेट, क्लोरेट, पटाखे के अंदर जो नाइट्रेट डालते हैं, पटाखे के अंदर जो क्लोरेट डालते हैं, या फिर आप लोग प्रोक्लोरेट्स डालते हैं, ये सब जलने के लिए, ताकि वो खूब जले, आग पैदा करे। और पटाखे के अंदर जो ये सब डालते हैं ये कलर पैदा करने के लिए। बारूद बनाते समय देखेंगे ना, कई रासायनिक पोटली को एक साथ मिलाता है वो, हमने देखा है रावण बनते हुए, बनाते हुए, और जो शादी विवाह में भी पटाखा लगाने वाले, तो मैं काफी कुछ उनसे बात कर चुका हूं, वो बताते हैं कि भाई ये बारूद बनती है इसमें बहुत चीज मिलाते हैं।
जो जितना एक्सपर्ट होंगे, बंगाली लोग ज्यादा एक्सपर्ट होता है। ठीक है, अगले पॉइंट पे आइए। लाफिंग गैस का, देखिए ये bpsc का फेवरेट क्वेश्चन है, तो इस पे जरूर ध्यान दीजिएगा। लाफिंग गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? लाफिंग गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? अच्छा, इतना सारा बताया ना, मुझे लगता है ज्यादातर ये लोग ग्रीन कलर पूछते हैं, पटाखे का ग्रीन कलर और पटाखे का पीला कलर या लाल कलर, यही तीन ज्यादा पूछते हैं। तो लाल स्ट्रेंटियम से है और पीला सोडियम नाइट्रेट से है और हरा सबसे ज्यादा चांस है तो बेरियम क्लोराइड से। लाफिंग गैस का रासायनिक सूत्र बता दीजिए। N2O आप लिख रहे हैं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, N2O ही होता है, इसको नाइट्रस ऑक्साइड कहते हैं। N2O, N2O, जो N2O है इसको नाइट्रस ऑक्साइड कहते हैं। इसके बारे में और भी चीजें जानने की आवश्यकता है, कभी-कभी परीक्षा में पूछता है nitrous oxide N2O। What is the chemical formula of laughing gas? देखिए लाफिंग गैस होता है रंगहीन, नॉन फ्लेमेबल होता है, जलनशील नहीं होता है और मीठा स्वाद देने वाला होता है। लाफिंग गैस आपको, यदि आप उस गैस को कंज्यूम करेंगे तो स्वाद में मीठा होता है और इसको आसानी से पानी में घोला जा सकता है। कभी-कभी ये प्राकृतिक रूप में भी कहीं-कहीं मौजूद होता है पानी में, और इसमें विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को बनाने की भी क्षमता, बनाने के लिए यूज किया जाता है रॉ मटेरियल, जैसे एनेस्थेसिया के लिए एक फार्मोलॉजिक एजेंट के रूप में यूज करते हैं, बेहोश करने के लिए एनेस्थेसिया के लिए। इसके अलावा एक प्रणोदक के रूप में या फिर एक खाद्य योजक बनाने के लिए भी, या फिर दहन में उपलब्ध ऑक्सीजन को बढ़ाने के लिए भी इसका यूज होता है। हालाँकि यह गैर ज्वलनशील पदार्थ है और आग में दहनशील सामग्री को तेजी से जलाने में सहायता प्रदान करता है। खुद गैर जल ज्वलनशील, ऑटोमेटिकली अपने आप नहीं जलेगा। तो मेनली इसका यूज किया जाता है एनेस्थीसिया के रूप में, और एनेस्थीसिया के रूप में यूज के अलावा वस्तुओं की पैकेजिंग में भी इसका यूज किया जाता है। वस्तुओं की पैकेजिंग में भी इसका यूज किया जाता है, कुछ केमिकल्स बनाने में भी यूज किया जाता है। एक बच्चा पूछ रहा है एजेंट ऑरेंज क्या होता है? ठीक है, एजेंट ऑरेंज एक तरह का लिक्विड विस्फोटक होता है। जब आ, कोरिया में वॉर हुआ था ना, साउथ कोरिया में, साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया वाला रीजन में जब वॉर हुआ था, तो एथिल एजेंट ऑरेंज उसको बोलते थे, एजेंट ऑरेंज, उसका छिड़काव करके जंगल का जंगल जला दिया गया था, ठीक है। तो एजेंट ऑरेंज वही है, केमिकल है और रासायनिक विस्फोटक केमिकल है वियतनाम में। हाँ, कोरिया नहीं, वियतनाम, सॉरी माफ करिएगा, साउथ वियतनाम में, गलती से निकल गया कोरिया, वियतनाम में, जो वियतनाम है आ, वो वियतनाम में हुआ था ये, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल सही सही कहा आपने, क्षमा चाहेंगे, कोरिया और वियतनाम में कभी कभी कंफ्यूजन होता है। अगले पॉइंट पे आता हूं। द्रवित पेट्रोलियम गैस किसके संयोजन से बनता है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, प्रणोदक का मतलब, प्रणोदक का मतलब होता है एक तरह का ईंधन, जो रॉकेट में यूज होने वाला ईंधन होता है उसको प्रणोदक ईंधन कहते हैं, ठीक है। प्रणोदक एक तरह से ज्वलनशील ईंधन के रूप में। चलिए आगे आइए। जो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है उसमें मेनली होता क्या है, आपने पढ़ा होगा पहले से, प्रोपेन होता है, आइसोप्रोपेन होता है और ब्यूटेन होता है। तो बेसिकली ये आइसोप्रोपेन और ब्यूटेन का, प्रोपेन और ब्यूटेन का मिक्सचर है, तो डी आंसर होगा, प्रोपेन और ब्यूटेन का मिक्सचर होता है। और 70% ब्यूटेन होता है, 29% प्रोपेन होता है और 1% अन्य होता है, ठीक है। याद रखना, परसेंटेज तक याद रखना, जो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है उसमें अपनी कोई दुर्गंध नहीं होती, उसमें दुर्गंध अलग से मिलाया जाता है ताकि उसके रिसाव का पता चल सके, क्योंकि वो बहुत ज्यादा दहनशील है, तो उसमें अपना कोई दुर्गंध नहीं होता है। 70% ब्यूटेन होता है और 29%, 70% ब्यूटेन होता है और 29% प्रोपेन होता है और प्लस 1% जो होता है वो अदर होता है, अदर घटक। और अदर घटक को सिर्फ इसलिए मिलाया जाता है ताकि इसमें बदबू हो। हाँ, मरकैप्टन आपने सही लिखा, तो जानबूझ के इसमें मरकैप्टन मिलाया जाता है, ठीक है। हम्म। एलपीजी जो है कच्चे तेल के रूप में भी प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, लेकिन इसे पेट्रोलियम रिफाइनिंग के थ्रू और यूजेबल बनाने की कोशिश होती है। हम लोग इसको ईंधन के रूप में, खाना पकाने के ईंधन के रूप में यूज करते हैं। ये ज्वलनशील गैस है, ठीक है। 70 और 29 याद रखिएगा। ब्यूटेन ज्यादा मात्रा में होता है उसमें 70% और प्रोपेन कम मात्रा में होता है 29%। यूरिया बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूरिया, जी बिल्कुल, मरकैप्टन आपने सही लिखा है सब लोग। निखिल मिश्रा पूछ रहे हैं कि सर ग्रीन हाइड्रोजन क्या है? निखिल जी मुझे ज्ञात अभी नहीं है, आपने दे दिया टर्म तो मैं इस पे तैयार करूंगा। ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, शायद ग्रीन टर्म लग रहा है तो हो सकता है बायो कंपोनेंट हो कुछ उसमें, बट मैं इसको पढ़ के रखूंगा हाइड्रोजन से। चलिए अगले पॉइंट पे बात करते हैं। यूरिया एक कार्बनिक कंपाउंड है, यूरिया CONH2 का होल टू, CONH2 का होल टू इसका रासायनिक सूत्र है। तो सी जो लोग दे रहे हैं उत्तर बिल्कुल सही है, CONH सही है आपका। इसको कार्बामाइड भी कहा जाता है, कार्बामाइड, यूरिया को कार्बामाइड भी कहा जाता है, कार्बामाइड। और कुछ नोट्स बना लीजिए। चलिए, नहीं नहीं प्रश्न पूछना चाहिए आप, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। ये एक भाई हैं अंकित राज, वो कह रहे हैं ऐसा नहीं है, प्रश्न पूछेंगे, नया नया प्रश्न आना चाहिए। और मैं भी चाहता हूं कि नए प्रश्न आए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं देख लेता हूं कि कौन बच्चा पूछ रहा है उसके अनुसार। ये बच्चा एक्टिव बच्चा है, एक्टिव भाई हैं इस क्लास के, बहुत एक्टिव हैं, तो बेहतर क्वेश्चन है, नो डाउट। ग्रीन हाइड्रोजन की बात करेंगे और अभी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस पे कल की क्लास में। हम्म, अगले पॉइंट पे आता हूं, यूरिया की बात कर रहा था मैं। यूरिया पशुओं द्वारा नाइट्रोजन युक्त यौगिक के मेटाबॉलिज्म में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और जो मैमल्स हैं, जो बच्चों को दूध पिलाते हैं, मैमल्स के यूरिन में पाए जाने वाला एक नाइट्रोजनी, नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल है। जो भी मैमल हैं, जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, उनके यूरिन में सबसे ज्यादा क्वांटिटी में पाया जाने वाला एक तरीके का उत्कृष्ट, अ, क्या बोला जाए, उत्सर्जित, हाँ उत्सर्जित, उत्सर्जित है। ठीक है, अब क्या है ये? ये लिक्विड ही नहीं, ठोस के रूप में भी उपलब्ध होता है। इसको ठोस के रूप में भी रखा जा सकता है संग्रहित करके। जल में यह घुलनशील होता है और अत्यंत ही कमजोर एसिडिक अम्ल यौगिक है एक तरह का। यूरिया जो है अत्यंत ही कमजोर एसिडिक कंपाउंड है। यूरिया प्राय सभी मानव ऊतकों में पाया गया है और यह अधिकांशतः बायोफ्लूइड। अब बायोफ्लूइड का मतलब हो गया जो पसीना है या मल है या मूत्र है या रक्त है, सब में पाया जाता है। ब्लड में भी यूरिया होता है, ब्लड टेस्ट करेंगे तो पता चलेगा। यूरिन में भी यूरिया होता है, जो स्वेट है, पसीना है, उसमें भी यूरिया पाया जाता है। तो मल, मूत्र, रक्त और पसीना, इन सब में पाया जाता है यूरिया। और कोशिका के अंदर भी यूरिया पाया जाता है। कहां पे? तो माइटोकॉन्ड्रिया और साइटोप्लाज्म, कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया और साइटोप्लाज्म, वहां भी यूरिया, यूरिया मौजूद होता है। यूरिया एक ऐसा कंपोनेंट है, एक ऐसा कंपाउंड है जो यीस्ट, जो छोटा सा जीव होता है यीस्ट, आपने नाम सुना होगा यीस्ट का, यीस्ट से लेके मानव शरीर तक जितने भी यूकैरियोटिक सेल हैं, जितने भी यूकैरियोटिक सेल हैं, हर एक यूकैरियोटिक सेल में यूरिया मौजूद होता है। तो याद रखिएगा, यूरिया प्रयोगशाला में बनाया गया पहला यूरिया है। बहुत अच्छी बात है, शत्रुघ्न यादव कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लिख रहे हैं, अच्छी बात है। चलिए, आत्महत्या की थैली पद का प्रयोग किस कोशिकीय अंग के लिए किया जाता है और क्यों किया जाता है? बिल्कुल सही, यूरिया में 46% नाइट्रोजन है, यूरिक एसिड के रूप में होता है, बहुत सही। और प्रयोगशाला में बनाया गया पहला कार्बनिक कंपाउंड है, बहुत सही, बेहतरीन, लाजवाब। लाइसोसोम को कहते हैं कोशिका की आत्महत्या की थैली, क्योंकि इसमें लाइटिक एंजाइम पाया जाता है। लाइसोसोम में लाइटिक नाम का एक एंजाइम पाया जाता है और ये जो एंजाइम होता है लाइसोसोम के अंदर, ये एंजाइम कोशिका और कोशिका को भी पचा देगी और जो भी एलियन घुसता है कोशिका में उसको भी डाइजेस्ट कर जाती है। तो बेसिकली लाइसोसोम एक गोलाकार थैली होता है और इसमें यही हाइड्रोलाइटिक, हाइड्रोलिटिक इसको बोल सकते हैं, हाइड्रोलिटिक, हाइड्रोलिटिक, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है लाइसोसोम के अंदर। और ये एंजाइम किसी भी बैक्टीरिया, वायरस, फंगस जो भी हो, जैसे ही कोई एलियन कोशिका में एंटर करता है और सेल को लगता है कि ये एलियन बाहरी तत्व नुकसानदायक है, ऑटोमेटिकली एक सूचना, एक इंफॉर्मेशन आरएनए के थ्रू इनको मिलता है और ये फट जाते हैं। और जैसे ये फटते हैं, लाइटिक एसिड बाहर आता है, पूरा का पूरा सेल ही डाइजेस्ट हो जाती है, पूरा सेल ही खत्म हो जाती है। और लाइसोसोम खास करके जो कोशिकाएं क्षतिग्रस्त होती हैं उसमें जल्दी फटती हैं और उसी में फट करके कोशिका को नष्ट कर देती हैं। काम क्या है लाइसोसोम का?
लाइसोसोम का काम पचाने का है, अवशिष्ट को मानव शरीर से बाहर करने का है और एन, एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया के माध्यम से कोशिकीय अवशिष्ट या बाह्य कणों को कोशिका के भीतर लाने का है। केवल लाइसोसोम आत्महत्या ही करने के लिए नहीं है, और भी काम है लाइसोसोम के। जैसे एक काम है लाइसोसोम का कि पाचन में भी कुछ मदद करती है लाइसोसोम सेल को, और जो अवशिष्ट पदार्थ सेल में बनता है उसको सेल से बाहर लाने में भी मदद करती है लाइसोसोम। इसके अलावा जो बाहरी कण है जिसको कोशिका को अंदर जरूरत है उसको अंदर लाने में भी मदद करती है लाइसोसोम। एक साइकिल है जिसको आप कहते हैं एंडोसाइटोसिस। एंडोसाइटोसिस साइकिल जो सेल के अंदर चलता है, कोशिका झिल्ली उसमें सबसे बड़ा रोल प्ले करती है। जैसे ही कोशिका की झिल्ली पर कोई बाहरी हमला होता है, जब कोशिका झिल्ली खुद पर स्वयं पर हमला कर देती है तो बाह्य पदार्थों के चारों ओर एक रिक्तिका थैली का निर्माण करती है और उन सामग्रियों को कोशिका के भीतर ले आती है। ऐसे कंडीशंस में लाइसोसोम ही फटता है और कोशिका के भीतर जो इसके अंदर जो लाइटिक एंजाइम है, ये एंजाइम कोशिका की झिल्ली को तोड़ देता है और कोशिका को नष्ट कर देता है। ये इसका काम है। तो दोनों तरह से समझिएगा इसको, लाइसोसोम को, केवल एक पक्ष से नहीं समझना। अगले प्रश्न पे आते हैं। मानव शरीर में गुणसूत्र के कितने युग्म पाए जाते हैं? देखिए, सेंट्रोसोम, राइबोसोम फिर अलग कॉन्सेप्ट है। सेंट्रोसोम केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है और कोशिका विभाजन में भाग लेता है, ठीक है। और दूसरी तरफ राइबोसोम जो है वो आरएनए से बना होता है और प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। तो ये राइबोसोम, सेंट्रोसोम, लाइसोसोम में तीनों के बारे में कुछ कुछ सूचनाएं आपके पास होनी चाहिए। मानव शरीर में गुण कितने गुणसूत्रों के युग्म पाए जाते हैं? चलिए, आपने तेईस कहा, सही है। बाईस जोड़े को समजात गुणसूत्र कहते हैं और एक, एक जो होता है वो विषमजात होता है। जो विषमजात जोड़ा होता है उसमें एक्स वाई होता है। तो टोटल तेईस जोड़ा होता है, ठीक है, सही कहा आपने। तेईस पेयर में से बाईस पेयर जो होता है वो समजात होता है, मतलब एक्स एक्स ही होता है। एक जो जोड़ा होता है उसमें एक एक्स और एक वाई होता है जिसको विषमजात कहते हैं, और वो पुरुष में पाया जाता है, विषमजात पुरुष में पाया जाता है। और बाकी महिलाओं में तेईसों जोड़ा जो होता है वो समजात होता है, पुरुष में बाईस समजात और एक विषमजात होता है, वही एक्स वाई वाला। अगले पॉइंट पे आ जाइए। नेक्स्ट, मानव शरीर में पाए जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर में पाए जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है?
आप गलत नहीं करेंगे, मुझे पूरा इस बात का ख्याल है। डी आंसर होगा लीवर, यकृत, जिगर, कलेजा। ठीक है, लीवर, जिगर, कलेजा, यकृत, एक ही है सब के सब। मानव शरीर में यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि है, पेट के दाहिनी ओर स्थित होती है और दो बड़े लोब होते हैं, इसमें दो भाग होता है। हाँ, वही जो करेजी खाते हैं आप लोग, नॉनवेज हैं उनको पता होगा, जो बिल्कुल वो कीमा कलेजी खाते होंगे लोग। कलेजी वही जो बिल्कुल डार्क कलर का होता है, बिल्कुल। दाएं और बाएं लोब के रूप में ये पाया जाता है और ये फॉल्सीफॉर्म स्नायु द्वारा विभाजित होता है, लिगामेंट द्वारा। यकृत में जो सेल होता है उसको हेपोसाइट सेल कहते हैं और जो हेपोसाइट सेल होती है ये सेल किसी चोट की प्रतिक्रिया के दौरान स्वयं को ठीक करने की बेहतरीन क्षमता रखती है। आपने सुना होगा लीवर ट्रांसप्लांट, आपने सुना होगा लीवर डोनेट किया है। यकृत की जो सेल होती है वो ऐसी सेल होती है जो अपना, जैसे आप देखते होंगे एक फिल्म में कि कोई हीरो है, वो है ना, वो जो जिसको ऐसे यहाँ पे निकलता है वो, वो अपना घाव खुद भर लेता है। तो लीवर के सेल में भी वो खासियत है कि वो अपना घाव खुद भर सकती है, लेकिन जब वो यंग होता है तभी ऐसा कर पाता है। ठीक है, यकृत का काम क्या-क्या है भाई? यकृत का काम है प्रोटीन हो गया, वसा है, कार्बोहाइड्रेट, इस सबको पचाता है और बाइल का उत्पादन करता है, जिसको पित्त कहते हैं, उसी को इंग्लिश में बाइल जूस कहते हैं। तो बाइल का उत्पादन यकृत ही करता है और बाइल को रिलीज भी यकृत ही करता है और एक थैली में जमा करता है जिसको पित्त की थैली कहते हैं। ठीक है, ये कोलेस्ट्रॉल, बिलिरुबिन, ड्रग्स और हार्मोन को बाहर निकालने और एंजाइम को सक्रिय करने के लिए उत्तरदायी है। जो भी बैड कोलेस्ट्रॉल जमा होता है ना बॉडी में, उसको बॉडी से बाहर निकालने में लीवर का ही काम है। और जो एक्सेस ड्रग्स आप कंज्यूम कर जाते हैं तो वो जो ड्रग्स है उसको भी निकालने में, जैसे कोई पॉइजन ले लेता है, यदि पॉइजन से कोई मरता है या फिर वो उसकी डेथ कैसे हुई, तो वो जो लीवर है ना, लीवर को चेक करते हैं वो लोग, क्योंकि अल्टीमेटली जो पॉइजनस थिंग, ड्रग्स, दवा, कोई भी चीज अंदर लिया है आपने, कंज्यूम किया है, तो फिर वो ड्रग्स को भी वो निकालने की कोशिश आखिरी समय तक करता रहता है लीवर। तो लीवर में उसके कुछ अंश रह जाते हैं, इसलिए लीवर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
ये जो विटामिन भी रिलीज करता है, कुछ ये सॉरी विटामिन को संग्रहित करता है, खनिज पदार्थ को संग्रहित करता है, और ग्लाइकोजन के फॉर्म में जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उसको भी संग्रहित करता है। और ये प्लाज्मा प्रोटीन जिसको एल्ब्यूमिन कहते हैं और क्लॉटिंग कारक, उसको भी संश्लेषित करने का एक योगदान देता है। और सबसे बड़ी बात, इसको नोट कर लीजिए, ये रक्त को साफ करता है। बहुत लोगों को ये सिर्फ पता है कि किडनी ही फिल्टर करता है ब्लड को, किडनी ब्लड को फिल्टर करता है, लोगों को पता है किडनी फिल्टर है आपका, वो फिल्टर करता है ब्लड को और फिर वो शुद्ध ब्लड आपके हार्ट में आता है। हार्ट सिर्फ पंप करता है, दिल का काम सिर्फ पंप करना है और कुछ नहीं, ठीक है। और वो धक धक और लबडब जो करता है वो बस पंप करने के लिए करता है। तो एक प्यूरिफाई करता है ब्लड को, ये भी ब्लड को प्यूरिफाई करता है, रक्त को साफ करता है। रक्त में जो बिलिरुबिन है और रक्त में जो ड्रग्स है, रक्त में जो हार्मोन की एक्स्ट्रा क्वांटिटी है या रक्त में जो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा है, उन सबों को ये फिल्टर करने में ये भी एक रोल प्ले करता है। तो फिल्टरेशन में सिर्फ किडनी वर्क नहीं करता, यकृत भी वर्क करता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आता हूं। पौधे का जो अगला भाग है, अग्रभाग से उत्तक को हटाकर या कोशिकाओं को अलग कर रोगमुक्त परिस्थितियों में एक मूल पौधे, ये कई पौधे उगाए जा सकते हैं। इस तकनीक को क्या कहते हैं? बाय रिमूविंग टिश्यू और separating cells from the growing tip of plant, many plant can be grown from one parents in disease free conditions. This technique is called what? चलिए, कई लोग डी आंसर दे रहे हैं और कुछ लोग ए आंसर दे रहे हैं, कुछ का सी भी है। बड़ी खूबसूरत है आंसर तब तो आज सी आंसर होगा। इसको उत्तक संवर्धन कहते हैं, टिश्यू कल्चर कहते हैं इसको। बड कल्चर ये नहीं है। बड कल्चर यदि समझना है, आप केतारी खाते हैं, केतारी जानते हैं केतारी क्या होता है? नहीं जानते होंगे। गन्ना जानते होंगे आप, गन्ना खेत से गन्ना काटेंगे ना तो गन्ना में क्या होता है, जहां पे गांठ होता है, गीढ़ा होता है, नोड होता है। आप इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं ना, हम देसी देहाती इंसान है, इसीलिए हमने केतारी बोला। तो केतारी जो है ना, ठीक है, गन्ना जो है उसके नोड पे ऐसे एक कोपल सा बना होता है, ऐसे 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 करके, सॉरी, कोपल सा बना होता है, बड सा बना होता है, बड। तो गन्ना बोने वाला किसान क्या करता है ना, वो नोड को ही बो देता है जमीन में, तो जो कोपल है वो आगे एक वृक्ष, एक गन्ना बना देता है। इसको बड कल्चर कहते हैं। यदि हम कली से एक नया प्लांट जनरेट कर रहे हैं, उसके बड से नया प्लांट जनरेट कर रहे हैं, that is called bud, bud culture.
टिश्यू कल्चर जो है, सेल कल्चर बड़ा डिफिकल्ट होता है कि एक प्लांट सेल से नया प्लांट डेवलप करना ये डिफिकल्ट है, ये only possible in library, laboratory. But जो टिश्यू कल्चर है ये होता है कैसे? प्लांट का जो अगला भाग होता है ना, अग्रभाग, वो बहुत ज्यादा ग्रोथ करने के कैपेसिटी रखने वाला टिश्यू होता है। मैंने आ, प्लांट टिश्यूज पूरा पढ़ाया है, मेरिस्टाइम टिश्यू होता है, तो कई टिश्यूज हैं जो प्लांट के अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं, प्लांट के जो टिश्यूज हैं। तो यहाँ पे हम जिस टिश्यूज की बात कर रहे हैं वो बेसिकली आ, ऐसे टिश्यूज होते हैं जो पौधे के अग्रभाग में तेजी से ग्रो करने के लिए उनको डेवलप करते हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पे टिश्यू कल्चर होगा जो पौधों के क्लोन के उत्पादन करने के लिए यूज होता है, ठीक है, याद रखिएगा। और परिणामी क्लोन जो होते हैं जीनोटाइप होते हैं, मतलब बिल्कुल अपनी मदर फादर की तरफ होते हैं, तरह होते हैं, और इसके माध्यम से हजारों पौधे उत्पादन किए जा सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आता हूं। पृथ्वी का सबसे पुराना जीव आप में, आपको इनमें से कौन लगता है? चलिए, अभी जो क्लोनिंग की जा रही है वो सेल कल्चर है, बहुत अच्छे, सही है। चलिए, पृथ्वी के सबसे पुराने जीव से मिलिए। लाइकेन जीव नहीं है, वो तो कपल है। लाइकेन जो है एक बेहतरीन कपल है, इसमें दो जीव होता है। कवक पति की भूमिका में होता है और शैवाल मोहतरमा की भूमिका में होता है। तो लिचेंस जो है फंगस और एल्गी के बीच का एक खास रिलेशन है जिसको आप सिम्बायोटिक म्यूचुअलिज्म म्यूचुअलिज्म कहते हैं। इनके बीच का एक रिलेशन है। अमीबा की बात करें, अमीबा, तो अमीबा भी बिल्कुल डिफरेंट जीव है। सबसे पुराना कौन है? हाँ बिल्कुल, कवक और शैवाल में कवक की भूमिका होती है कि वो मिनरल्स जुटाता है, और शैवाल की भूमिका होती है कि वो फोटोसिंथेसिस करता है, और इस तरह दोनों का जीवन यापन चलता है। आप सबों के उत्तर मुझे मिले ब्लू ग्रीन एल्गी के रूप में, और सही जवाब यही है, नील हरित शैवाल, जिसको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं। आपने किसी ने नहीं लिखा तो इसलिए मैं लिख दे रहा हूं, साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं इसको। The oldest organism of the earth is blue green algae which is also called cyanobacteria. इसको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं, साइनोबैक्टीरिया।
पृथ्वी का सबसे पुराना जीव है, दोनों काम कर सकता है। क्या कर सकता है? प्रकाश संश्लेषण भी कर सकता है और उससे अपना भोजन बना सकता है, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण भी कर सकता है ये, और साथ ही साथ जरूरत पड़ा तो दूसरे जीव को खा के भी अपना काम चला सकता है। तो इसी को कहते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी, इसी को कहते हैं साइनोबैक्टीरिया। और दोनों माध्यम से ये अपना ऊर्जा प्राप्त कर सकता है, ऑक्सीजन उत्पन्न भी कर सकता है खुद ही, ठीक है। बिल्कुल एक बच्चा लिख रहा है लाइकेन को नेचुरल पॉल्यूशन इंडिकेटर के रूप में यूज किया जाता है। लाइकेन ऐसी जगह ही सरवाइव करता है जहां पॉल्यूशन जीरो हो, जीरो पॉल्यूशन को शो करता है वो। यदि कहीं लाइकेन मौजूद है मतलब पॉल्यूशन का स्तर कम है। अक्सर पोलर रीजन में लाइकेन मिलता है, टुंड्रा टाइगा रीजन में लाइकेन मिलता है, वहां पॉल्यूशन कम होता है इसलिए वहां ग्रो करता है, ठीक है। बहुत अच्छी बात है। हम यहाँ बात कर रहे हैं आपसे साइनोबैक्टीरिया के बारे में, और साइनोबैक्टीरिया जो है ये खुद ही ऑक्सीजन उत्पन्न कर सकती है। यदि हमें अंतरिक्ष में किसी ऐसे प्लेनेट पे भेजना है किसी जीव को, ये पता करने के लिए कि वो सरवाइव कर सकता है कि नहीं, तो ऐसे केसेस में साइनोबैक्टीरिया सबसे महत्वपूर्ण है। साइनोबैक्टीरिया को यदि ऐसे प्लेनेट पे भेज दिया जाए जहां ऑक्सीजन नहीं है तो भी वो वहां सरवाइव कर जाएगा। सिर्फ सनलाइट आना चाहिए और उसको मिनरल्स मिलना चाहिए, वो फोटोसिंथेसिस करके खुद ही ऑक्सीजन जनरेट कर सकती है। ऑक्सीजन जनरेट करती है और जैव विविधता को तेजी से परिवर्तित करके पृथ्वी पर जीवन बनाए रखने में सबसे बड़ी भूमिका निभाती है cyanobacteria, blue green algae. Amoeba और कवक और लाइकेन, ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपके पास है ही। कौन माता पिता से संतानों में वंशानुगत विशेषताओं के हस्तांतरण को नियंत्रित करता है? Which of the following controls the transfer of hereditary characteristics from parents to offspring? अक्सर आप कहते होंगे कि मैं अपने पापा का कार्बन कॉपी हूं या कोई अपनी मम्मा का कार्बन कॉपी होती है। बिल्कुल मैं भी कहता हूं कि मैं अपने फादर का बिल्कुल ट्रू कॉपी कार्बन कॉपी हूं। गांव में तो पुरानी बूढ़ी दादी लोग देख के ही बोलती है शंकर के बेटा चिको। हाँ, हम बोलते हैं हाँ हाँ शंकर के बेटा चिकिए। तो ये जो देख के पहचानने वाला सिस्टम है, पूरी पुरानी जो लोग होते हैं देखते के साथ पहचान लेते हैं। शकल क्या, हाँ ओकरे ऐसा मुठौना छे, मुठौना। <laughs> मैं बहुत पसंद करता हूँ उन लोगों से बात करना जो हमारे गांव के हैं। जब भी मैं जाता हूँ तो खूब घूमता हूँ, वो सब कई लोग मना भी करते हैं कि उधर मत जाना इधर मत जाना, जाता हूँ मैं उनसे बात करता हूँ तो कई सारे शब्द सीखता हूँ। तो ये जो चीजें हैं जो लोग आपको देख के पहचान जाते हैं कि तुम्हें फलना के चिको बेटा, ये जो हेरिडेटरी कैरेक्टरिस्टिक्स आता है वो हेरिडेटरी कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रांसफर होता है जीन से, ठीक है, जीन से, बिल्कुल। हाँ आंसर जीन ही होगा।
जीन्स, हाँ, जीन्स के कारण ही आप में आप, आप अपने पापा या अपनी मम्मा के कार्बन कॉपी के रूप में होते हैं। आ, जैसे होता है ना कि जो जो उनमें कैरेक्टरिस्टिक्स है वो आप में आ जाता है, तो ये जीन के कारण होता है। वंशानुगत विशेषताएं जीन के कारण। अब ये जीन है क्या, तो जो डीएनए है उस पे छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं, नन्हे नन्हे कण के रूप में जीन होते हैं। जीन डेवलप भी होते हैं according to the geographical conditions, according to this, जो आपको एक्सपोजर मिला उसके कारण कई तरह के जीन क्रिएट होते हैं, फिर अगली पीढ़ी में ट्रांसफर होते हैं। कुछ वंशानुगत आते हैं, कुछ आप जनरेट करते हैं और फिर अगले को ट्रांसफर करते हैं। ये कल्चर है, ये परंपरा है, एकदम बायोलॉजिकल परंपरा। एक व्यक्ति के माता-पिता अपनी कुछ विशेषताओं को उस व्यक्ति में हस्तांतरित करते हैं। जैसे कोई व्यक्ति कहता है कि पप्पा पिता की आंखें भूरी है तो उस व्यक्ति की आंखें भूरी हो सकती है। यदि व्यक्ति की मां के बाल घुंघराले हैं तो उसके बाल भी घुंघराले हो सकते हैं। पप्पा पे गया है तो मम्मा पे गई है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? पहचानिए जल्दी, कौन सही नहीं है। बिल्कुल सही। आप लोगों के साथ वर्क करना बेहतर लगता है मुझे, क्योंकि आप बहुत बेहतरीन इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, तो ये एक अच्छी बात है। मेंडल का आपने शेयर किया और भी कई बातें शेयर की। जीन म्यूटेशन भी होता है, बिल्कुल म्यूटेशन होता है। अच्छा ठीक है, ग्रेनुलर स्ट्रक्चर में होता है, चलिए ग्रेन्यूल के रूप में होता है, मॉलिक्यूल ग्रेन्यूल, चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है। मैं comment पढ़ता हूं, हर एक कमेंट्स को पढ़ता हूं, बाद में भी देखता हूं यदि कोई कमेंट्स है तो। आ, कौन सही है और कौन सही नहीं है ये देखना है। Which of the following statement. पहला स्टेटमेंट है विटामिन के की कमी के कारण रक्त का थक्का बनने का समय बढ़ जाता है और पेलाग्रा रोग विटामिन बी थ्री की कमी से होता है, बेरी बेरी विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है और रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है। ढूंढना है कि इसमें गलत कौन है। गलत है सी। जो बेरी बेरी रोग है विटामिन बी वन की कमी से होने वाला रोग है, थायमीन की कमी से होने वाला रोग है और दो प्रकार का रोग होता है, एक होता है वेट वेरी वेरी और एक होता है ड्राई वेरी वेरी। दो तरह की बीमारी होती है वेरी वेरी में, एक ड्राई वेरी वेरी होता है, एक वेट वेरी वेरी होता है और दोनों के दोनों जो बीमारी होती है वेरी वेरी वो बी ट्वेल्व से नहीं होती है, वो बी वन से होती है, थायमीन की कमी के कारण होती है। विटामिन बी वन की कमी के कारण बेरी बेरी डिजीज होता है और बाकी सब सही है। विटामिन बी वन को थायमीन भी कहते हैं। विटामिन bpsc का फेवरेट है तो हम चाहेंगे कि विटामिन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। यदि गलत होता है तो विटामिन वाला चैप्टर दोबारा तिबारा चौबारा पचवारा पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़ लीजिए, उससे एक क्वेश्चन तो आपका फिक्स है साइंस का। तो थायमीन की कमी से बेरी बेरी होता है, बी थ्री की कमी से पेलाग्रा होता है, के की कमी से थक्का नहीं बनता खून का। रिकेट्स विटामिन डी की कमी के कारण होता है। रिकेट्स विटामिन डी की कमी के कारण होता है। बिल्कुल सही। मेरा एक बड़ा प्यारा मित्र हुआ करता था, उसका नाम था अमरनाथ, चंपारण का था। मेरे साथ बीएड की क्लास में था वो। तो उसको पेस मेकर लगा हुआ था सीने में, पूरा ऐसे चीड़ फाड़ हुआ था, मस्त बेहतरीन इंसान था। तो हम और वो एक आ, अचानक संयोग से मिले हुए दो मित्र थे और दोनों ने जम्मू में, जम्मू यूनिवर्सिटी से मेरी बीएड हुई थी और हम दोनों ऐसे थे जो तय किए थे कि वहां रह के करेंगे, पैसा नहीं देंगे। तो हम दोनों ने एक कमरा किराए पे लिया था। तो सब्जी में वो टमाटर नहीं खाता था। अब मुझे टमाटर बहुत पसंद, मैं टमाटर की चटनी बना के खा जाऊं जीरा डाल के, या टमाटर की मीठी चटनी बनाऊं। और हम दोनों को साथ रहना था, एक ही चूल्हा था, उसी पे बनाना था खाना, और खाना उसी को बनाने आता था पहले, उस समय मुझे नहीं आता, और वो टमाटर यूज नहीं करे। तो मैंने ऐसे ही पूछ लिया, ठीक है, कि टमाटर क्यों नहीं खाते तुम? तो उसने बताया कि यदि मैं टमाटर खाऊंगा तो मेरा पेस पेकर मेकर पे खून गाढ़ा हो जाएगा। तो हमको उस दिन से याद हो गया, भाई टमाटर खाने से खून गाढ़ा हो जाता है। टमाटर खाने से खून गाढ़ा कैसे हो जाता है? तो विटामिन के पाया जाता है टमाटर में, टमाटर में विटामिन के पाया जाता है, ऐसा उसने बताया और फिर मैंने चेक किया किताबों में। तो याद रखिएगा ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि विटामिन के यदि आपकी बॉडी में रहेगा तो खून गाढ़ा होगा। वो एक टैबलेट खाता था जो विटामिन के की मात्रा को कम करता था और उसके खून को पतला करता था। जिनको भी पेस मेकर लगा होता है उनको पता है। चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। और जो बच्चे ऐसे आ रहे हैं ना कि सर आ, मतलब गुड नाइट और बैड नाइट वाला, ये सब लिखने की कोई आवश्यकता नहीं, जब तक जरूरत है लो लाभ, जब नींद आए सो जाओ भाई मेरे, ठीक है। बचपना नहीं करते सब, मैच्योरिटी दिखाओ यहाँ पे, मैच्योरिटी दिखाना है। निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा वातावरण में रिलेटिव ह्यूमिडिटी की माप करता है? आप बाद में देख लेना, जब तक आपको सुविधा हो साथ रहो, और जब सुविधा ना हो तो फिर आप बाद में देख लेना, ठीक है। कोई जरूरी नहीं कि good night, good morning, good, इन सब में टाइम वेस्ट मत करो। टमाटर में अल्जेनिक अम्ल पाया जाता है, बहुत अच्छे, चलिए देखेंगे उस पर। बहुत सही, 22 नंबर क्वेश्चन का आंसर, 22 नंबर क्वेश्चन का आंसर है बी, बी नंबर है बी, बिल्कुल सही है। साइक्रोमीटर बोलते हैं इसको, साइक्रोमीटर बोलते हैं, साइक्रोमीटर आ सकता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेजरमेंट करते हैं, रिलेटिव ह्यूमिडिटी मापते हैं। अब आप में से कोई भाई बहन ये भी कह सकता है कि सर रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होता है बताइए, मैं बताता हूं आपको। इससे पहले मैं विटामिन के वाला जो विटामिन वाली चीजें थी हम उसको पढ़ दूं, जो हमारे पास कंटेंट है जमा, वो भी आपके काम आएगा। देखिए विटामिन के तो आपने जान लिया कि थक्का बनने में समय लगता है।
पेलाग्रा विटामिन बी थ्री जिसको नियासिन कहते हैं, उसके कारण आ, कमी के कारण होता है। पेलाग्रा बीमारी क्या है? त्वचा में जलन होती है, अचानक उसको त्वचा में ऐसा जलन मचेगा जैसे किसी ने मिर्ची पोत दिया हो, या मुंह में बहुत छाला होगा, बार बार कितनों दवाएं ले फिर भी छाला होता रहेगा मुंह के अंदर। यदि लगातार मेडिसिन लेने के बाद भी मुंह के छाले खत्म नहीं हो रहे तो पेलाग्रा बीमारी हो सकती है, यानी विटामिन बी थ्री की कमी है जिसको नियासिन कहते हैं। दस्त होता रहेगा, डिमेंशिया की बीमारी हो जाएंगी, ठीक है, डिमेंशिया, ये सब लक्षण, भूलने की भी बीमारी बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो ऐसे बीमारियों के कई सारे सिम्टम्स हैं, पेलाग्रा आप जान के समझाने के लिए बताया। बेरी बेरी जो विटामिन बी वन के कमी के कारण होता है, थायमीन के कमी के कारण होता है। दो तरह की बेरी बेरी होता है, एक वेट बेरी बेरी, एक ड्राई बेरी बेरी। ये बीमारी भी एक बहुत ही यूनिक टाइप ऑफ बीमारी है, ठीक है। हम्म, अगले पॉइंट पे बात करते हैं। रिकेट्स जो बीमारी है, हड्डी की बीमारी है, विटामिन डी, कैल्शियम या फॉस्फेट की कमी के कारण होता है। ये पोषक तत्व तो मजबूत और स्वस्थ हड्डियों के विकास के लिए बहुत जरूरी होता है विटामिन डी। और रिकेट्स में से पीड़ित लोग जो होते हैं उसकी हड्डियां बहुत कमजोर हो जाती हैं, अवरुद्ध हो जाता है, उसका विकास रुक जाता है, हड्डियां ऐसे टेढ़ी हो जाती हैं, टेढ़ी हो जाती हैं, आपने देखा होगा, विकृत हो जाती हैं हड्डियां, तो वो रिकेट्स के कारण होता है, बच्चों में बहुत ज्यादा होता है। जी जी बिल्कुल, pellagra due to B five, pellagra B five के कारण होता है। हमारे पास बी थ्री लिखा है और यहाँ पे भी बी थ्री ही लिखा हुआ है, तो एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है, आप अपने अनुसार से। अब हम बात करें रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या है। साइक्रोमीटर जो है वो वेट बल्ब टेम्परेचर मापन के साथ साथ रिलेटिव ह्यूमिडिटी दोनों मापता है, यानी कि वेट बल्ब टेम्परेचर और वेट बल्ब ह्यूमिडिटी दोनों को मेजर करता है साइक्रोमीटर। यह एक तरह का आ, आप कह सकते हैं थर्मामीटर ही होता है, ड्राई बल्ब थर्मामीटर होता है, और उसी की मदद से इसको मेजर किया जाता है। और साइक्रोमीटर का आविष्कार किया था फर्डिनेंड अगस्त ने, ठीक है, फर्डिनेंड अगस्त ने इसका आविष्कार किया था साइक्रोमीटर का। और हवा में जो जलवाष्प सहित उसके जो गुणधर्म है उसको पूरी तरह से मेजर करके एक साइंटिफिक रीडिंग देता है साइक्रोमीटर को। क्वेश्चन यही आएगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी या वेट बल्ब टेम्परेचर किससे मापते हैं, तो साइक्रोमीटर से मापते हैं। अगले पॉइंट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फ्रिक्शन के संबंध में आपको पता करना है कौन सा कथन सही है। फ्रिक्शन, घर्षण, दो सतहों के बीच सापेक्षिक स्पर्शी गति पर लगने वाले बल को फ्रिक्शन या घर्षण कहते हैं। जब हम किसी पुस्तक को फर्श पे धकेलने का प्रयास करते हैं तो घर्षण के कारण ही वो गिरता नहीं है, आगे खिंचता नहीं है, घर्षण।
चलिए, अनुक्षा कुमारी एक इंफॉर्मेशन शेयर कर रही है, ठीक है, thank you so much. Answer इसका ई होगा, विकल्प ई होगा, ई सही है उत्तर, ई आंसर होगा, नन ऑफ ये more than one of the above. घर्षण हमेशा उस दिशा के विपरीत दिशा में कार्य करता है जिस दिशा में वस्तु गमन करती है या गमन करने का प्रयास करती है। घर्षण हमेशा एक गमन करती हुई वस्तु या मूव करती हुई वस्तु की गति को कम करता है। बिल्कुल ये, आ, दो सरकती या गति करती सतहों के बीच कार्य करता है। और दूसरी बात है कि यह हमेशा वस्तु की गति की दिशा के विपरीत दिशा में कार्य करता है। यह ऊष्मा उत्पन्न नहीं करता, यह तो गलत है। घर्षण ऊष्मा भी उत्पन्न करता है, ठीक है। यदि, आ, खुरदरी सतह हो तो घर्षण ज्यादा लगता है और घर्षण से उष्मा, उस, ऊष्मा उत्पन्न होता है, और, आ, यदि हथेली को आप रगड़ेंगे तो भी ऊष्मा उत्पन्न होगा। तो इस हिसाब से ये गलत है और ये भी गलत है और ये दोनों सही है, इसलिए मोर देन वन हुआ, ठीक है। ये जो आप कह रहे हैं कि यह दाब का उदाहरण है, इस पर थोड़ा सा काम करना होगा। घर्षण जो है बल का उदाहरण है, दाब का नहीं, ठीक है। घर्षण जो है एक तरह का बल है, वह दाब नहीं है। तो दाब जो है ये वाला गलत पॉइंट होगा, ये रॉन्ग होगा, ठीक है। एक तरफ विद्युत धारा, दाब, तापमान, पदार्थ की मात्रा है, और दूसरी तरफ आपको पहचानना है उसको मेजर करने के लिए, तो सुमेलित कौन नहीं है, इसको जल्दी खत्म कर लेते हैं। देखिए जो विद्युत धारा है उसको एम्पियर में मापा जाता है, तो ये सुमेलित है। दाब जो है उसको बार में भी मापते हैं, पास्कल में भी मापते हैं, एटीएम में भी मापते हैं, एटमॉस्फेरिक, तो ये पास्कल सही है। तापमान को रैंकिन, सेल्सियस, कैल्विन, फ़ारेनहाइट, तो रैंकिन भी तापमान है। बहुत लोगों को रैंकिन नहीं पता, रैंकिन नहीं पता तो रैंकिन जान लीजिएगा, रैंकिन टेम्परेचर मापने के लिए यूज होता है। रैंकिन भी यूज होता है, सेल्सियस भी यूज होता है, कैल्विन भी यूज होता है, फ़ारेनहाइट भी यूज होता है। और पदार्थ की मात्रा जो है मोल में मापी जाती है, ना कि किलोग्राम में मापी जाती है। तो ये गलत है, डी जो है गलत है। अमाउंट ऑफ सब्सटेंसेस ये मोल में मापी जाती है, मोल में मा-, मोल में मापी जाती है, ना कि किलोग्राम में। तो डी करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही।
डी नहीं होगा उसमें। तो निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ अनुचुंबकीय गुणों को प्रदर्शित नहीं करता? Which among the following materials does not show या do not show paramagnetic properties? बताइए जल्दी, पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को कौन शो नहीं करता है? सीजियम, मैग्नीशियम, टंगस्टन और गोल्ड। देखिए, अनुचुंबकत्व या पैरामैग्नेटिज्म चुंबकत्व का एक एग्जाम्पल है, एक टाइप है, जहाँ कुछ पदार्थ एक बाह्य रूप से अधिआरोपित चुंबकीय क्षेत्र द्वारा क्षीण रूप से आकर्षित होते हैं। मिनिमम, अ, एक मैग्नेटिक अट्रैक्शन क्रिएट करता है, ये प्रेरित चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण करता है, मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। और जो पदार्थ मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करने की कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है उसी को कहते हैं अनुचुंबकीय पदार्थ, प्रकृति वाला पदार्थ। तो अनुचुंबकीय प्रकृति वाला पदार्थ कौन-कौन है? सीजियम है, एल्यूमिनियम है, गोल्ड है, कॉपर है, टंगस्टन है, लिथियम है, मैग्नीशियम है, सोडियम है। तो सब है यहाँ पे, सीजियम, मैग्नीशियम, टंगस्टन, गोल्ड, ये सारे के सारे अनुचुंबकीय पदार्थ हैं, यानी कि ये सब के सब पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टीज वाले मेटल हैं, पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टीज वाले मैटर हैं ये सब के सब, क्योंकि ये सब अपना प्रेरित चुंबकीय क्षेत्र क्रिएट करने में कैपेबल है। ठीक है, हम्म, तो ये सॉरी ये कैपेबल है और ये नहीं पूछ रहा है तो भी ही होगा, ये सब हैं और पूछ रहा है नहीं है तो कोई नहीं, इसमें ए, इसमें एक से अधिक नहीं हो जाएगा, कोई नहीं नहीं मतलब सब हैं का मतलब क्या हो गया, सब नहीं है, नहीं पूछता तो ये सब नहीं, तो ई ही आंसर होगा, यूनिक को आंसर है ई ही आंसर होगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ भाई मेरे। वर्षा की बूंदों के गोल आकार ग्रहण करने का क्या कारण है? जी हाँ, bpsc, ये bpsc का फेवरेट क्वेश्चन है, बार-बार पूछता है। वर्षा की बूंदें जल के पृष्ठ तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण गोल आकार ग्रहण करती है, और ये जो पृष्ठ तनाव होता है जल के अणुओं के एक साथ सटे रहने की प्रवृत्ति के कारण उत्पन्न होता है। जल के अणुओं में एक आदत होती है, वो एक दूसरे के साथ सट के रहने में, आ, ज्यादा इंटरेस्ट दिखाती है, तो इसके कारण ये टेंशन क्रिएट होता है, अट्रैक्शन क्रिएट होता है और वो बूंद को गोल क्रिएट कर देता है। तो आंसर बिल्कुल सही है, सरफेस टेंशन इसका आंसर होगा। वर्षा की बूंदों के गोल होने के पीछे सरफेस टेंशन रिस्पॉन्सिबल है।
यह पृष्ठ तनाव जल काया यानी जल की त्वचा के समान काम करता है, एक त्वचा क्रिएट कर देता है चारों तरफ से, जल का एक त्वचा का क्रिएट कर देता है, ठीक है। तो वर्षा की बूंदें जो हैं वो पृष्ठ तनाव के कारण गोल आकार ले लेती हैं, क्योंकि उन बूंदों के अंदर जो मॉलिक्यूल हैं, वाटर मॉलिक्यूल्स, उन मॉलिक्यूल्स के अंदर ये नेचर होता है कि वो एक साथ रहना चाहती हैं, एक साथ चिपक जाती हैं। तो इससे एक सरफेस क्रिएट होता है चारों तरफ उनका, जिसके कारण वो गोल होती हैं। वो सरफेस उसकी त्वचा जैसा बिहेव करती है, जो अणुओं को बांधे रखती है, उस मॉलिक्यूल्स को बांधे रखती है बूंद के अंदर, बूंद के अंदर वो बंधे रहते हैं। इसके कारण जल के अणुओं के बीच मौजूद क्षीण हाइड्रोजन बंध होता है जो उसको बांधे रखता है। और जल की जो छोटी बूंदें होती हैं उनमें पृष्ठ तनाव बड़ी बूंदों की तुलना में ज्यादा मजबूत होता है। बड़ी बूंदों में जो पृष्ठ तनाव होता है उसकी तुलना में जो वर्षा की छोटी बूंदें हैं उनकी ज्यादा होती है पृष्ठ तनाव, उनके बीच ज्यादा होता है, मजबूत पृष्ठ तनाव होता है। और गोल आकार क्यों होता है, गोल ही क्यों होता है? ताकि वो न्यूनतम संभव पृष्ठ को घेर सके, कम से कम पृष्ठ क्षेत्र को वो घेर सके। और ऐसा इसलिए होता है वायुमंडल में ताकि बाह्य बोल बल का वो विरोध कर पाए। जब वो कम ज्यादा जगह छेकेगा तो बाहरी बल उसको क्या करेगा, नीचे आने नहीं देगा, उसको रोकेगा। कम जगह छेकेगा तो वो तेजी से नीचे की, मतलब वो गति कर पाएगा, विरोध कम होगा उसका। तो पृष्ठ तनाव जो है बिल्कुल समसंजक बल के कारण, अच्छी बात है। और एक भाई सोया नहीं अभी तक, संजीव कुमार गुड नाइट बोल के अभी फिर लिख रहा है, नहीं समझ में आया सर। <laughs> चलो तुम रहो भाई, एक दो भाई ऐसा होना चाहिए जो गुड नाइट के बाद भी रहे, बाकी समझ में नहीं आया तो भाई पोगो देखो। <laughs> हम कोशिश करेंगे आपको समझाने की, ठीक है, दिल पे मत लीजिएगा मेरी बात, बड़ा भाई कभी कभी ले लेता है एक आध चरण, <laughs> ठीक है। वर्ष 1921 में आइंस्टीन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किस विषय के लिए दिया गया था? ये प्रश्न भी बार-बार पूछता है bpsc. भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 1921 में अल्बर्ट आइंस्टीन को किस लिए दिया गया था? रिजल्ट मेकर बनना है, अटेंशन सीकर नहीं बनना है, याद रखिएगा। रिजल्ट मेकर बनिए, सन्नाटे के साथ चीजों को आत्मसात करते जाइए। आपके नाम की गूंज हर कोई ऐसे ही दिखाएगा जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे, तो हर कोई अप्रोच करेगा आपको कि आप आएं और दो शब्द अपनी बात रखें, और उस समय पूरे देश का अटेंशन होगा आपको सुनने का। तो चलिए अगले प्रश्न पर जवाब दे देंगे। 1921 में अल्बर्ट आइंस्टीन को Discovery of the law of photo electric effect को लेकर के उनको नोबेल मिला था 1921 में। कई बच्चा अल्बर्ट आइंस्टीन को सिर्फ ई बराबर एम इंटू सी के स्क्वायर के नाम से जानता है और उसी को लिख देता है। भाई मेरे, बहन मेरी, नहीं मिला था उसके लिए उनको नोबेल 1921 में। 1921 में उनको जो नोबेल मिला था अल्बर्ट आइंस्टीन जी को, वो मिला था प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम की खोज करने के लिए, सापेक्षता के सिद्धांत के लिए नहीं मिला था। तो जो बच्चा सापेक्षता के सिद्धांत लिख रहे हैं वो गलत है। प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है? देखिए, जब किसी धातु पर प्रकाश पड़ता है तो धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल सकता है, और जिस परिघटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। जैसे किसी मेटल पे लाइट पड़ा तो लाइट क्या है? फोटोन। जब फोटोन की बमबारी हुई तो मेटल के जो बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन हैं, कभी-कभी वो बाहर निकल आते हैं। तो जब इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे तो यानी विद्युत का प्रभाव क्रिएट होगा, प्रकाश। तो इसी, इसी प्रक्रिया को प्रकाश उत्सर्जन के रूप में जाना जाता है, और धातु से बाहर निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को फोटो इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। अपने व्यवहार और गुणों के संदर्भ में फोटो इलेक्ट्रॉन अन्य इलेक्ट्रॉन के जैसे होते हैं, और इलेक्ट्रॉन के साथ जुड़े हुए फोटो शब्द जो है ये इंगित करता है कि वो जो उस इलेक्ट्रॉन धातु की सतह पर आपतित किरणों के कारण बाहर निकले। ठीक है, तो याद रखिएगा ये यूनिक क्वेश्चन है। अक्सर बच्चा जानबूझ के पता नहीं क्या हो जाता है उस टाइम बच्चा को आइंस्टीन देखते ही, जैसे नहीं ठंडा मतलब कोका कोला, भाई साहब ठंडा मतलब बहुत कुछ होता है, लेकिन रटा दिया गया है दिमाग में ठंडा मतलब कोका कोला, बाकी भी बाजार में बहुत कुछ बिकता है। वही वाली बात है, जैसे आइंस्टीन देखते हैं ना तो हम लोगों को गुदगुदी होती है ई और एम और सी के स्क्वायर का, सापेक्षता का, कि उनको ज्यादा उसी रूप में देखा आपने। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम की खोज के लिए उनको मिला था 1921 का फिजिक्स का नोबेल। ठीक है, निम्नलिखित में से किस प्रयोजन के लिए हाइड्रोजन का उपयोग नहीं कर सकते आप? एन के सी ए टी। चलिए अच्छी बात है, हम तैयारी नहीं कर पाए हैं सर, ये वीडियो के अलावा क्या-क्या पढ़ें। बहन बड़ी लंबी चर्चा हो सकती है इस पे, और अभी मैं पूरा फोकस कर रहा हूं 50 पुराने पे, तो मुझे बहन 50 पुराने तो जल्दी से आधे घंटे में, ठीक है।
यहां सब बुजुर्ग लोग हैं, बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं, मैं बूढ़ा, मेरे सारे भाई बहन बूढ़े, नन्हे बच्चों से अलग से बात करने का समय निकाला जाएगा। 28 नंबर क्वेश्चन है और इसका आंसर है ई। हाइड्रोजन का जो उपयोग है, हाइड्रोजन का उपयोग जो है कोयले को सिंथेटिक पेट्रोलियम में रूपांतरित करने के लिए भी किया जाता है। कोयले को सिंथेटिक पेट्रोलियम के रूप में रूपांतरित करने के लिए किया जाता है। कोयले का सिंथेटिक पेट्रोलियम में कन्वर्जन करने के लिए हाइड्रोजन यूज होता है। अमोनिया के निर्माण में भी वह अमोनिया जिसका यूज फर्टिलाइजर बनाने में होता है, ठीक है, वह अमोनिया जिसका यूज फर्टिलाइजर बनाने में होता है, उस अमोनिया के निर्माण में भी हाइड्रोजन का यूज होता है। रॉकेट ईंधन के रूप में भारी रॉकेट के लिए प्राइमरी फ्यूल होता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जो होता है रॉकेट में प्राइमरी फ्यूल होता है। और हां, धातुओं के शोधन में, मेटलर्जी में मेटल को, मेटल का जो ट्रीटमेंट होता है, treating of the metal, metallurgy process में हाइड्रोजन यूज होता है। यानी कि ए बी सी डी इन सब में यूज होता है हाइड्रोजन। इसके अलावा खाद्य पदार्थों के प्रसंस्करण में भी, खाद्य पदार्थों के प्रसंस्करण में भी, फूड प्रोसेसिंग में भी यूज होता है हाइड्रोजन। रिफाइंड खाते हैं ना आप, रिफाइंड में भी हाइड्रोजन यूज होता है। कैसे? उसको जो रिफाइन करते हैं उसके लिए हाइड्रोजन का यूज किया जाता है, एक प्रोसेस होता है खास। इसके अलावा गुब्बारा में भी भरते हैं आप हाइड्रोजन, हालांकि गुब्बारे में हीलियम भरे तो ज्यादा बेहतर है, विस्फोट उस्फोट नहीं करेगा, लेकिन कहीं कहीं हाइड्रोजन भी यूज होता है। किस तापमान पर, यानी कि सब सही है इसलिए ई आंसर हो गया, ठीक है, ई आंसर हो गया इसका। किस तापमान पर जल का घनत्व तो अधिकतम होता है, इस पर हम बात कर चुके हैं। किस तापमान पर, बिल्कुल वनस्पति घी के निर्माण में उपयोग होता है, बहुत अच्छी बात है जी। अच्छा अच्छा ठीक है। जारक हाइड्रोजन लौ का उपयोग धातुओं को काटने और जोड़ने में भी किया जाता है, बहुत अच्छा बहन, बहुत अच्छा।
हम्म, बहुत सही, बिल्कुल सही। 29 नंबर क्वेश्चन है और सही जवाब इसका होगा सी, 4 डिग्री सेल्सियस आपने कहा है, बिल्कुल सही कहा है, 4 डिग्री सेल्सियस होगा। अगले पॉइंट पे आते हैं। कई मासूम बच्चे मुझसे व्हाट्सएप पे या फोन करके ऐसे नादान वाले सवाल पूछते हैं कि मैं कभी-कभी कंफ्यूज हो जाता हूँ। bpsc ने एक नोटिफिकेशन दिया था ना कि एज जो है वो, अ, अ, जो उससे ज़्यादा एज वाले, जो जितना रिस्ट्रिक्शन है एज का उससे ज़्यादा लोग जो फॉर्म भरे हैं उनका फॉर्म रिजेक्ट किया जा रहा है। तो कई लोगों ने मेरे से फ़ोन करके पूछा कि ऐसा क्या हो गया है, क्या है नहीं है। देखो, जो सिलेबस को ठीक से देखो और एग्जाम पैटर्न को ठीक से देखो, एज लिमिट कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो है उसको भी देख लो, तो ये सारा कंफ्यूजन ऐसे ही दूर हो जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन गैस नोबल नहीं है? आप आंसर दीजिए फटाफट। नोबल गैस का मतलब उत्कृष्ट गैस है, बिल्कुल हाँ, उस क्वेश्चन का आंसर 4 डिग्री सेल्सियस सही कहा आपने, 4 डिग्री सेल्सियस सही कहा। जल का जो घनत्व होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है, बिल्कुल सही है। और क्यों होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर ये अधिकतम घनत्व? तो इसके पीछे दो बल काम करते हैं, एक बल का नाम है थर्मल काइनेटिक एक्सपेंशन फोर्स और दूसरे बल का नाम है हाइड्रोजन बाउंड, बाउंडिंग फोर्स। ये दोनों परस्पर विरोधी बल हैं और इन्हीं दोनों बलों के खींचातानी के कारण 4 डिग्री तक आते आते जो, आ, आ, घनत्व होता है जल का वो ज्यादा हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ नोबेल गैस का, उत्कृष्ट गैस का। और नोबेल गैस जो है इसी को हम इनर्ट गैस भी बोलते हैं। इनर्ट मतलब अक्रिय गैस, इनर्ट मतलब अक्रिय गैस या नॉन रिएक्टिव गैस भी बोलते हैं। Non reactive gas, inert gas, noble gas. कौन कौन है नोबेल गैस? तो हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, क्रिप्टॉन है, जिनॉन है, रेडॉन है और ओगेस, ओगेनेशन है, ओगेनेशन यानी ओजी। ये सब के सब उत्कृष्ट गैस हैं। तो यहाँ पे भी आपका आंसर जो है ए होगा, आर्सेनिक। आर्सेनिक जो है वो नहीं है इसमें, तो आर्सेनिक नहीं है नोबल गैस, और बाकी सब के सब हैं। फोटोग्राफी में इस्तेमाल होने वाला लवण कौन सा है? The salt used in photography is, बिल्कुल चलिए अगले पॉइंट पे बात कीजिए। क्वेश्चंस के आंसर्स पे ज्यादा फोकस करिए, ठीक है, और फालतू बात ना किया जाए। जो लोग फालतू बात करते हैं वो ऐसे लोग ना चाहिए यहाँ पे भाई, इमेच्योर लोग ना चाहिए यहाँ, बिल्कुल मैच्योर। और बिल्कुल आप बात क्या करो हमेशा जो यहाँ पे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, सेट का आंसर दो। हम्म, हमारा कोनो मकसद ऐसा नहीं है कि यहाँ सिर्फ हंगामा करा करें, वो मकसद होता तो यहाँ ड्रामेबाजी चल रहा होता, चिल्ला चिल्ली मचा होता, ऐसा कुछ नहीं है। हम बात कर रहे हैं फोटोग्राफी में इस्तेमाल होने वाले लवण की। 31 नंबर क्वेश्चन है, सिल्वर ब्रोमाइड है। सिल्वर ब्रोमाइड की प्रकाश संवेदनशील प्रकृति के कारण सिल्वर ब्रोमाइड एक लवण है, एक सॉल्ट है। ब्रोमाइड जिसके अंत में लगा हो सॉल्ट ही होता है, याद रखिएगा। सिल्वर ब्रोमाइड जो है एक तरह का लवण है, सॉल्ट है, नमक सॉल्ट है, मेटल सॉल्ट तरह का ही है। तो सिल्वर ब्रोमाइड यूज किया जाता है फोटोग्राफी में। अब कैसे यूज होता है, क्या यूज होता है, ठीक है, कैसे यूज होता है और क्या यूज होता है सिल्वर ब्रोमाइड का। तो सिल्वर ब्रोमाइड में एक, एक तरह का ये मृदु, हल्का पीला और जल में अघुलनशील लवण है, ठीक है, जल में अघुलनशील लवण है ये, और ये एक तरह से प्रकाश के प्रति असामान्य संवेदनशीलता के लिए जाना जाता है। लवण मतलब सॉल्ट, सॉल्ट की बात कर रहा हूं, सॉल्ट की बात कर रहा हूं। तो लवण जो है प्राकृतिक रूप में ब्रोम, ब्रोमाजाराइट या ब्रोमाराइट खनिज के रूप में पाया जाता है, या फिर ये जो ब्रोमाइड लवण है, आ, इसका उपयोग फोटोग्राफिक प्लेट या फोटोग्राफिक फिल्म को, आ, फिल्म में किया जाता है। और करती क्या है ये, इंफ्रारेड के लिए, इंफ्रारेड का जो एप्लीकेशंस है उसको, और प्रकाश संवेदनशील इसमें उसमें भी यूज होता है इंफ्रारेड वाले में, और जो प्रकाश संवेदनशील चश्मा है उनके लिए, या फिर सेमीकंडक्टर के रूप में भी इसका यूज होता है। तो बेसिकली इसका मेनली ये इसलिए यूज होता है फोटोग्राफी में क्योंकि फोटो लाइट, लाइट के प्रति हाईली सेंसिटिव होता है, हाईली सेंसिटिव, हल्का भी लाइट का फ्लक्स आया तो वो उसको मतलब मैनेज कर लेता है, इमेज बनाने में यूज हो जाता है वो। प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में किससे बना होता है, जल्दी बताइए। प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किससे बना होता है? हाँ जी बिल्कुल, मिरर के पीछे भी यूज होता है, बहुत सही, बहुत सही।
बिल्कुल सही है, आप सबका बहुत अच्छा आंसर है, जिप्सम सही कहा आपने। प्लास्टर ऑफ पेरिस एक सफेद रंग का चूर्ण है जो जिप्सम से बना होता है, और जिप्सम जो है उसको जब हम गर्म करते हैं तो प्लास्टर ऑफ पेरिस में कन्वर्ट होता है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जिप्सम को कितने टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है, जिप्सम को कितने टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है। जिप्सम कैल्शियम सल्फेट और जल से बना होता है। कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्राइट बोलते हैं इसको, कैल्शियम सल्फेट डाई, डाईहाइड्रेट बोलते हैं, डाईहाइड्रेट बोलते हैं। कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट को जब हम गर्म करते हैं, आ, खास टेम्परेचर पे गर्म करते हैं, 120 डिग्री सेंटीग्रेड, रश्मि कटियार लिख रही हैं और रमीन लिख रहे हैं 140 डिग्री सेंटीग्रेड। 120 सही जवाब है, हमारे पास तो 120 ही लिखा है। मोर देन 120 डिग्री के टेम्परेचर पर जब हम गर्म करते हैं उसको तो वो एक महीन जो महीन कह रहा हूँ, व्हाइट चूर्ण में बदल जाता है, और इसी सफेद चूर्ण प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं। और जब इसको पानी के साथ मिलाते हैं, पानी के साथ जब मिलाते हैं तो ये एक पेस्ट में कन्वर्ट होता है, और यह पेस्ट जब सूखता है तो कठोर हो जाता है। ठीक है, पेस्ट जब सूखता है तो कठोर हो जाता है। एक भाई आए हैं, ज्ञान दे रहे हैं, रिज ऑफ अटलांटिक हैं, वो सबको ज्ञान दे रहे हैं कि अभी करंट पे फोकस करो, जिसको पास होना है। देखो भाई, हम लोग करंट पे ही फोकस कर रहे थे, आज संजोग से तुम आए और हम देखो साइंस पे फोकस करने लग गए। ठीक है, तो कल से तुम आना, फिर कल हम करंट पे फोकस करेंगे। ठीक है, तुमको इतना अटेंशन दिए भाई हम अलग से। आगे देख लो, प्लास्टर ऑफ पेरिस के कुछ उपयोग। हमने अभी क्लास स्टार्ट होने से पहले कहा, जो लोग भी ज्ञान दे, चाहे हम हो या ज्ञानी जो भी आए, सिर्फ उसको सुनो और इग्नोर मारो, करो अपने मन की, तुम्हारी खुद की रणनीति तुमको रिजल्ट दिलाएगी। अव्वा पौवा औने पौने हम जैसे सैकड़ों आएंगे और ज्ञान दे के निकल जाएंगे। सबसे सस्ता काम क्या है दुनिया में? गौतम बुद्ध बोल के गए हैं, सबसे सस्ता काम है ज्ञान देना। और ज्ञान सबसे ज्यादा हमरे जैसे लोग देते हैं, हम और आप जो जिनके पास ज्यादा टाइम है। तो आप अपना नीति खुद बनाना, औरों पे मत सुनना कि अभी ये करो वो करो। और बहुत लोग औरों को सुनते हो यार, औरों को बिल्कुल मत सुनो, अपनी खुद की अपनी स्ट्रेटजी बनाओ। अधिकारी आप हो, अब बनोगे आप अधिकारी, अभी से ही फील करो उसको और अपनी रणनीति बनाओ, अपनी स्ट्रेटजी बनाओ। ये औने पौने मुंशी उंसी ठेकेदार उठेकेदार आके कोई भी ठेकेदारी कर जाए, बिल्कुल नहीं। ठीक है, ठेकेदारी के चक्कर में मत रहना। सैकड़ों ठेकेदार ऐसे आएंगे और कहेंगे डीएम साहब ई करिए ज्यादा सही रहेगा, तो एकदम जूता चप्पल रेडी रखना। प्लास्टर ऑफ पेरिस अपनी रणनीति खुद बनाना, ठीक है, बिल्कुल अपनी रणनीति बनाना। प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किससे बना होता है? तुमने सही बताया, जिप्सम, और जिप्सम पे हमने बात कर ली। हम निम्नलिखित में से किस अम्ल को अम्लराज के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से किस अम्ल को अम्लराज के नाम से जाना जाता है? जल्दी बताओ।
इजी क्वेश्चन है बिल्कुल। आग के खतरों से बचने के लिए भी, आग के खतरों से बचने के लिए भी ये यूज किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, क्योंकि ये आग का प्रतिरोधी होता है। ये यूनिक इंफॉर्मेशन था यहाँ पे, इसलिए मैंने बताया। फ्रेस्को पेंटिंग जो बार-बार bpsc पूछती है, फ्रेस्को पेंटिंग में भी ये यूज होता है। बिल्कुल सही कहा, किंग ऑफ एसिड बोलते हैं, किंग ऑफ एसिड अम्ल, कौन से अम्ल को बोलते हैं किंग ऑफ एसिड? हाइड, हाँ ठीक है, ठीक है, किंग ऑफ एसिड बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड को, अम्लराज किंग ऑफ एसिड बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड को, ठीक है, किंग ऑफ एसिड बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड को। बहुत लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एचसीएल को भी समझ लेते हैं, लेकिन प्रयोगशाला और रासायनिक उद्योग में व्यापक उपयोग के कारण सल्फ्यूरिक एसिड को अम्लराज कहा जाता है, याद रखिएगा। सल्फ्यूरिक एसिड एक खनिज अम्ल है और, अ, मैटलिंग एसिड भी बोलते हैं इसको, या ऑयल ऑफ द विट्रियाल भी बोलते हैं, ऑयल ऑफ द विट्रियाल भी बोलते हैं, ठीक है। अगले पॉइंट पे आते हैं, और सल्फ्यूरिक एसिड का यूज भी याद रखिएगा, इसका खाद बनाने में यूज होता है, पेंट बनाने में यूज होता है, डिटर्जेंट बनाने में यूज होता है, प्लास्टिक बनाने में यूज होता है, फाइबर बनाने में भी यूज होता है सल्फ्यूरिक एसिड का, फाइबर बनाने में भी यूज होता है सल्फ्यूरिक एसिड का। अगले पॉइंट पे आ जाइए, जो वार्म, वार्म ब्लडेड जो मैमल्स होते हैं, नियत तापी, ठीक है, नियत तापी स्तनधारी जो होते हैं, regulation of temperature in warm blooded mammals, थोड़ा स्पेलिंग यहाँ पे गलत हो गया है, वार्म ब्लडेड, देखो, देखो एक कोल्ड ब्लडेड होता है, एक वार्म ब्लडेड होता है, ठीक है, वार्म ब्लडेड होता है और कोल्ड ब्लडेड होता है। हम्म। चलिए जल्दी बताइए, जो लोग आंसर लिखते हैं ना उनका रिप्लाई तो बनता है, तो जल्दी जल्दी आंसर लिखते जाइए। नियत तापी बोलते हैं, वार्म ब्लडेड बोलते हैं। एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था कि सर मॉस्किटो काटता क्यों है, तो मैंने बोला बेटा मॉस्किटो नहीं काटता, मॉस्किटो काटती है, फीमेल मॉस्किटो काटती है। तो क्या पेट भरने के लिए मॉस्किटो आपका खून पीता है? नहीं, मॉस्किटो कोल्ड ब्लडेड है और आप हैं वार्म ब्लडेड। तो वार्म ब्लडेड एनिमल्स जो होता है, खास करके जो मैमल्स जितने भी हैं, स्तनधारी जितने भी हैं, सबके सब वार्म ब्लडेड ही होते हैं, गर्म खून वाले होते हैं। आपके ब्लड का अपना एक टेम्परेचर होता है और उसी टेम्परेचर को मॉस्किटो यूज करता है अपने एग को फर्टिलाइज करने के लिए। तो जो फीमेल मॉस्किटो होती है वो ब्लड इसलिए कंज्यूम करके जमा करती है ताकि उस ब्लड के हीट से अपने अंदर जो हजारों अंडे दे रखे हैं उसने, उसको वो फर्टिलाइज कर सके।
फर्टिलाइजेशन ऑफ एग के लिए एक माता रानी जो है वो माता मतलब वो जो फीमेल मॉस्किटो है वो रिस्क लेती है, जान पे खेलती है। तो याद रखिएगा वार्म ब्लडेड मैमल शरीर के तापमान को परिवेश के तापमान से अधिक बनाए रख सकता है, वो शरीर के तापमान को बेनियमित कर सकता है, कन्वेक्शन का उपयोग करता है इसके लिए। और कन्वेक्शन के प्रोसेस के थ्रू, कन्वेक्शन संवहन क्या होता है, कन्वेक्शन संवहन, कन्वेक्शन के थ्रू क्या करता है, वो अपने शरीर के तापमान को संतुलित रखता है। ठीक है, शरीर में कोशिकाओं द्वारा उत्पन्न होने वाली ऊष्मा शरीर में प्रवाहित वायु या जल में स्थानांतरित कर दी जाती है और उसके माध्यम से बाहर निकल आता है। जो सांस छोड़ते हैं आप वो गर्म निकलता है, क्यों? क्योंकि वो जो कन्वेक्शन के कारण बॉडी के अंदर के हीट को वो बाहर निकाल देता है, या यूरिन पास करते हैं या स्टूल पास करते हैं वो गर्म होता है, तो गर्म होने का कारण शरीर के अंदर का जो टेम्परेचर है उसको बैलेंस करते हैं। अगला है कुनैन, ठीक है, स्पेलिंग थोड़ा सुधार लीजिए, कुनैन। कुनैन जो है उसका दवा के रूप में किस रोग के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है, फटाफट लिखिए। हम्म, हाँ, मच्छर गंदगी खाता है, जहाँ गंदगी है आप देखेंगे मच्छर जो मेनली उसका फूड है गंदगी है फूड, और जो मॉस्किटोज जो खून चूसती है वो फूड के रूप में नहीं चूसती है। मॉस्किटो के लिए ब्लड फूड नहीं है, ऐसा नहीं है कि वो अपना पोषण, आपका पोषक तत्व लेके अपना पोषण करते हैं। मॉस्किटो आपका ब्लड इसलिए एब्जॉर्ब करती है ताकि वो फर्टिलाइज कर सके अपने एग को, अपने अंडों को फर्टिलाइज करने के लिए वो आपका ब्लड लेती है, क्योंकि आप वार्म ब्लडेड हैं। जो वार्म ब्लडेड है उसको टेम्परेचर जो है वो अपनी बॉडी का खुद मेंटेन कर सकता है। गर्म खून वाले लोग हैं आप। कुनैन बोलिए या क्विनैन बोलिए, दोनों एक ही है, क्विनैन या कुनैन एकल औषधि है, एकमात्र औषधि है ये। और मलेरिया के उपचार में यूज करता है। मलेरिया विश्व के कुछ हिस्सों में मच्छरों से फैलने वाली भयंकर बीमारी है और बहुत ज्यादा मौतें होती हैं मलेरिया के कारण। अब थोड़ा कमी है, तो बी आंसर है मलेरिया। मलेरिया के इलाज में कुनैन यूज होता है। अभी हाल फिलहाल में कुनैन को यूज किया गया वायरस से बचने के लिए भी, जो कोरोना में भी कुनैन को कोशिश किया गया यूज करने का। तो कुनैन दवाओं के उस वर्ग में शामिल है जिसे एंटी मलेरियल मेडिसिन कहते हैं, और यह मलेरिया उत्पन्न करने वाले सूक्ष्मजीव को नष्ट करके रोगी को स्वस्थ करता है। कुनैन एक सफेद, सफेद रंग का क्षारीय तत्व है, अल्कलाइड है, और स्वाद में बहुत ज्यादा कसैला होता है, बिटर होता है, करवा होता है। और इस ट्री का नाम कुनैन नहीं है, quinine not a tree, tree का नाम है सिनकोना।
C H I N C H O N A, cinchona. Cinchona tree का नाम है, सिनकोना वृक्ष का नाम है। और इस वृक्ष का जो कैम्ब्रियम है, इस वृक्ष का जो छाल है, उस छाल को जब हम काटते हैं तो वहां पे जो लिक्विड क्रिएट होता है छाल में, उसी छाल से निकाला जाता है, सिनकोना के पेड़ की छाल से निकाला जाता है। और सिनकोना एक एंजियोस्पर्म है, आवृत जीवी पौधा है। और इसका उपयोग जो है, कुनैन का उपयोग केवल मलेरिया में नहीं किया जाता भाई मेरे, एक बीमारी होता है बात गठिया, अर्थराइटिस जिसको बोलते हैं, बात गठिया की बीमारी, हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं, ज्वाइंट्स में पेन होता है, पूर्वा हवा चले तो रोगी बड़ा दर्द से कराहता है, बड़ा दर्दनाक बीमारी होता है गठिया। तो बात गठिया की जो बीमारी है उसमें भी यूज होता है एज अ मेडिसिन कुनैन। तो कुनैन है क्या? एक मेडिसिन है, छाल से निकलता है, सिनकोना की छाल से। मलेशिया में, थाईलैंड में बहुत ज्यादा इसका उत्पादन होता है, भारत में भी बहुत जगहों पे सिनकोना उगाया जाता है, लेकिन जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस हैं वहां पे बहुत ज्यादा नेचुरली उगता है। और इसका उपयोग गठिया में भी होता है। इसके अलावा प्रियोन रिलेटेड डिजीज में होता है। प्रायन रिलेटेड डिजीज के बारे में मुझे ज्यादा डेप्थ में नहीं पता, बुक में लिखा था तो मैं पढ़ दिया। तो प्रायन रिलेटेड डिजीज एंड गठिया तो मैंने देखा, मेरी दादी को था बात गठिया की बीमारी, तो गठिया बीमारी में कुनैन यूज होता है। बट उस समय मैं बच्चा था, पढ़ा नहीं था, पढ़ा होता तो दादी को ला के देता, पता नहीं क्या क्या कौन कौन तेल वो लगा लगा के बेचारी परेशान थी। तो कुनैन समझ गए क्या है, सिनकोना वृक्ष है, उससे निकलता है, उसकी छाल से कुनैन। आधुनिक आनुवांशिकी मॉडर्न जेनेटिक्स का जनक किसको कहा जाता है? देखो मैं चाहता हूं तो केवल आंसर आंसर कर देता, लेकिन मेरी बिल्कुल इच्छा नहीं है ऐसी। मैं इस डेढ़ सौ चुने हुए क्वेश्चंस को बहुत डेप्थ में जाके जानबूझ के इंटरेस्टिंग बना के एक्सप्लेन करूंगा। दो घंटे की क्लास होती है मेरी, दो घंटे में जितना हो जाए। कल कोशिश करूंगा तो स्पीड बढ़ाई जाए ताकि जल्दी फिनिश हो, दो क्लास में कंप्लीट हो जाएगा ये। और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे डिटेल में डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। कुनैन याद रखना, सिनकोना याद रखना, गठिया और साथ में मलेरिया भी याद रखना। आधुनिक अनुवांशिकी का जो फादर है, जनक है, वो कहा जाता है इनको ग्रेगर, ग्रेगर होगा, ग्रेगर, ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। कुछ देर पहले आप मेंडल की बात कर रहे थे, ग्रेगोर जॉन मेंडल को कहा जाता है। ये हैं आधुनिक अनुवांशिकी के फादर हैं, पिता हैं मेंडल। अगले प्रश्न पे ले चलता हूं। मानव रक्त किस प्रक्रिया से शुद्ध होता है? मानव रक्त, रक्त किस प्रक्रिया से शुद्ध होता है?
देखिए, मानव रक्त किस प्रक्रिया से शुद्ध होता है, एकदम इजी आंसर है इसका, डायलिसिस। देखा है होते तो रक्त को शुद्ध करने का काम किडनी के अलावा लीवर भी करता है। लीवर कम करता है, किडनी ज्यादा करता है। किडनी की जब बीमारी हो जाती है, इकोसिस्टमिक किडनी दिखाता है, ठीक है, नेफ्रोलॉजी डिपार्टमेंट में इसकी चेक होती है, जांच होती है, और नेफ्रोलॉजी वाले को जब लगता है कि किडनी प्रॉपर वर्क नहीं कर रही है, रोगी को पानी पीने नहीं देता है, बिल्कुल कम पानी पीने देता है। गुर्दा जब विफल हो जाता है, किडनी जब फेल हो जाता है, तो डायलिसिस नाम का एक प्रोसेस यूज किया जाता है। डायलिसिस बिल्कुल वैसे ही डायलिसिस मशीन काम करती है जैसे किडनी काम करती है। तो अमेरिका के नेशनल किडनी फाउंडेशन के अनुसार जब किडनी अपने सामान्य कार्य का केवल 10 टू 15 परसेंट कर रही हो तो मान लिया जाता है कि किडनी फेल हो गई है, किडनी अंतिम चरण में है, जब किडनी 10 टू 15 परसेंट मात्र काम कर रही हो। डायलिसिस के माध्यम से क्या किया जाता है, एक उपचार, एक मशीन है जिसका यूज किया जाता है रक्त को फिल्टर करने के लिए, प्योर करने के लिए। और डायलिसिस में शरीर में तरल पदार्थ, इलेक्ट्रोलाइट्स के संतुलन बनाने में बनाने में मदद करता है डायलिसिस। 1940 के दशक से डायलिसिस का यूज किया जा रहा है किडनी के उपचार में। डायलिसिस बड़ा दर्दनाक प्रोसेस है, जहां पे सबसे मोटे नस हैं उसको चीरे जाते हैं, काटे जाते हैं, चीरा लगा के, पाइप लगा के, बड़ा दर्दनाक होता है। मैंने देखा है होते अपने ही फादर को। इंसुलिन के स्राव के लिए मानव शरीर का कौन सा अंग उत्तरदायी है? बच्चों वाला क्वेश्चन है। पेनक्रियाज है मानव शरीर का वो अंग है जो इंसुलिन को स्रावित करता है, और सिस्टमैटिक यदि आपका फूड रूटीन नहीं है तो ये पेनक्रियाज खराब हो जाता है, यदि प्रॉपर आप कसरत नहीं करते। बीसीसी के टीके द्वारा किस बीमारी का इलाज किया जाता है? बीसीसी के टीके के द्वारा किस बीमारी का इलाज किया जाता है? Bacillus Calmette Guerin, Bacille Calmette Guerin, BCG. Shatrughan Yadav ji कह रहे हैं कि किडनी का पहला ट्रांसप्लांट साउथ अफ्रीका में किया गया था, अच्छी बात है। इंडोक्राइन एवं एक्सोक्राइन ग्लैंड होता है किडनी, अच्छा वो, वो पेनक्रियाज की बात कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। बीटा सेल, अल्फा सेल भी आपको पता होना चाहिए। इंसुलिन का उत्पादन बीटा सेल करती है। बीसीजी का टीका क्षय रोग के विरुद्ध प्रतिरक्षा प्रदान करता है, डी सही है। और बीसीजी का उपयोग टीबी की अधिकता वाले कई देशों में बाल्यावस्था, तपेदिक मेनिंजाइटिस और मिलेरी रोग की रोकथाम के लिए भी किया जाता है। इसका उपयोग मूत्राशय के ट्यूमर और मूत्राशय के कैंसर के इलाज के लिए भी किया जाता है। यानी बीसीजी का टीका बेसिकली क्षय रोग के लिए है, लेकिन ये मल्टीपर्पज डिवाइस है। ट्यूबरक्लोसिस के अलावा और भी कई बीमारियों में बीसीजी का टीका काम करता है। तो बीसीजी के टीका के बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिल गया।
जो मूत्राशय का ट्यूमर है, यूरिनरी ट्यूमर या मेनिंजाइटिस है या तपेदिक है या मलेरिया रोग है, उस सब में यूज होता है बीसीजी। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम किससे संबंधित है? इस तरह का क्वेश्चन bpsc पूछती है, कई बार पूछी है, कई बार पूछी है ये, अलग-अलग तरीके का ऐसा एक इक्विपमेंट लाके पूछ देती है। तो इलेक्ट्रो एन्सेफेलोग्राम, इसको शॉर्टकट में बोलते हैं ईईजी, लिखा हुआ है यहाँ पे ईईजी। किसका परीक्षण करता है? ईईजी। मस्तिष्क में विद्युत गतिविधि का पता लगाती है ईईजी। तो मस्तिष्क से जुड़ा हुआ जांच करने के लिए इलेक्ट्रो एन्सेफेलोग्राम यूज किया जाता है। ठीक है, ईईजी ब्रेन के लिए यूज होता है और ईईजी जो होता है ब्रेन के लिए यूज होता है। जर्मन मनोचिकित्सक हैं हैंस बर्जर, इन्होंने ईईजी बनाया। मस्तिष्क की कोशिकाओं पे जो विद्युत आवेग के माध्यम से वो इसका चेक करते हैं, रिकॉर्डिंग और वेव्स जो है उसके आधार पे पता लगाते हैं। खास करके जिनको मिर्गी आती है उसके लिए ईईजी के माध्यम से मिर्गी का पता लगाया जाता है कि मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा कितना एक्टिव होकर काम कर रहा है। मस्तिष्क की मृत्यु की पुष्टि करने के लिए ब्रेन डेड, किसी को भी ब्रेन डेड यदि डिसाइड किया जाता है तो ईईजी किया जाता है। किसी को जैसे एक्सीडेंट के कारण या किसी कारण से आपने सुना होगा कि ब्रेन डेड हो गया, उसके अंगों का दान किया गया, तो ब्रेन डेड डिसाइड करने के लिए ईईजी का यूज होता है। उम्मीद करते हैं कि आपको याद रहेगा। निम्नलिखित में से किसकी आ, माप क्रेस्कोग्राफ द्वारा की जाती है? क्रेस्कोग्राफ। सबको ब्लर दिख रहा है क्या? हम्म, चलिए, निम्नलिखित में से किसकी माप क्रेस्कोग्राफी द्वारा किया जाता है? क्रेस्कोग्राफी। देखिए, क्रेस्कोग्राफ ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग पौधों में वृद्धि के मापन के लिए किया जाता है। याद रखिएगा, प्लांट ग्रोथ, सलोनी पाल लिख रही हैं, सही जवाब है। और चलिए, बहुत सही, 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 बहुत अच्छा। प्लांट ग्रोथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पौधों की ग्रोथ को मेजरमेंट करने के लिए क्रेस्कोग्राफ नाम का मशीन यूज होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था। ईईजी, ब्रेन डेड डिसाइड करने के लिए, ब्रेन को मेजरमेंट करने के लिए ये बनाया जाता है, ये यूज किया जाता है। क्रेस्कोग्राफ के बाद अगला प्रश्न है आपका, क्रेस्कोग्राफ। किस परिघटना के कारण साबुन तथा अपमार्जक कपड़ों से दाग को सरलता से हटाने, कपड़ों से दाग को सरलता से हटाने में सक्षम हो जाता है? कौन सा प्रोसेस यूज करता है? कौन सा प्रोसेस यूज करता है ये साबुन, साबुन और अपमार्जक कौन सा प्रोसेस यूज करता है? देखिए आंसर इसका बहुत इजी है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और गलती नहीं होना चाहिए। जल का उपयोग एक क्लीनिंग एजेंट के रूप में किया जाता है और बेसिकली जो गंदगी निकालता है ये क्लीनिंग एजेंट ही निकालता है। साबुन और अपमार्जक जल के पृष्ठ तनाव को कम कर देता है और जब पृष्ठ तनाव कम होता है तो जहाँ गंदगी के कण हैं या तेल के अणु मौजूद हैं वहाँ से भी आसानी से खींच करके गंदगी, जल का उच्च पृष्ठ तनाव, शुद्ध जल का उच्च पृष्ठ तनाव सामग्री को तंतुओं के बीच आसानी से प्रवेश करने की अनुमति नहीं देता। तो ये जल के आंसर पृष्ठ तनाव में कमी के कारण होता है। तो साबुन और अपमार्जक जल के पृष्ठ तनाव में कमी के मदद से उस मतलब जल आसानी से गंदगी के आसपास पहुँच जाता है साबुन के कारण और अपमार्जक के कारण और उसको निकाल लेता है बाहर। निम्नलिखित में से कौन अंतरिक्ष के एक निश्चित क्षेत्र को बाह्य विद्युत क्षेत्र से सुरक्षित रखने की परिघटना है? Which of the following is a phenomenon of protecting a certain region of space from external electric field? Unique question है और आंसर मैं बता देता हूँ। 43 नंबर का आंसर है डी। डी आंसर है विद्युत स्थैतिक परिरक्षण, विद्युत इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग जो है, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग जो है वो basically main important role play करता है। जो भी अंतरिक्ष में हम भेजते हैं सामान, वो सामान बिजली या तड़ित झंझा के कारण या फिर जो इलेक्ट्रिक वो जो सौर तूफान है उसके कारण, ठीक है, उससे बचाव हो, देता है ये। किस तापमान से नीचे कुछ धातु और मिश्र धातु अपनी प्रतिरोधकता, अपनी होगा, अपनी प्रतिरोधकता पूरी तरह से खो देता है। With what is the temperature below which certain metal and alloys lose their resistivity completely?
जल्दी बताइए। इसका आंसर है बी, बी संक्रमण ताप, ट्रांजिशन टेम्परेचर। अब क्या होता है ट्रांजिशन टेम्परेचर? एक निश्चित तापमान को सम, कहा जाता है ट्रांजिशन टेम्परेचर। मा, ऐसा माना जाता है कि आ, कुछ धातु का जो टेम्परेचर है अलग-अलग है, सब धातु का अलग-अलग होता है, याद रखिएगा। एक खगोलीय दूरबीन द्वारा प्रतिबिंब कैसा बनता है? एक खगोलीय दूरबीन कैसा प्रतिबिंब बनाता है? एक खगोलीय दूरबीन कैसा प्रतिबिंब बनाता है? उल्टा, आभासी और आवर्धित, inverted, inverted, vertical and magnified. खगोलीय दूरबीन उल्टा, आभासी और मैग्नीफाइड प्रतिबिंब बनाता है। एक किलोवाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है? एक किलोवाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है? फटाफट बताइए। संक्रमण ताप होगा, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। आप जो परम ताप कह रहे हैं वो अलग कॉन्सेप्ट है, एक बार पढ़ लीजिएगा। संक्रमण ताप हंड्रेड परसेंट कंफर्म आंसर है उसका। एक भाई लिख रहे हैं परम ताप, परम ताप अलग कॉन्सेप्ट है, वो दूसरी कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं आप। अगले प्रश्न पे आ जाइए, छियालीस नंबर क्वेश्चन है, आंसर होगा ए, तीन दशमलव छह गुना वो एक सौ छह joule, three point six into one zero six joule, three point six into one zero six joule answer होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी धातु को अमलगम कहे जाने के लिए कौन सा घटक आवश्यक है? किसी धातु को अमलगम, किसी धातु को अमलगम कहे जाने के लिए कौन सा घटक आवश्यक है? ऐसा मिश्र धातु जिसका एक घटक पारा होता है उसको कहा जाता है अमलगम। पारे की जो उच्च मात्रा है तरल को छोड़कर अमलगम संरचना में क्रिस्टलीय होता है। अमलगम के बारे में प्राचीन काल से ही जाना जाता है, खास करके कई सारे प्राचीन काल में इसका यूज होता रहा है। पहली शताब्दी ईस्वी में प्लिनी द एल्डर द्वारा इसका उल्लेख किया गया कि जो दंत चिकित्सा में चांदी और टीन के अमलगम, जिसमें मामूली मात्रा में तांबा जस्ता भी उपलब्ध होता है, दांतों को भरने के लिए अमलगम यूज किया जाता था प्राचीन काल से। तो अमलगम जो है, मर्क्यूरी जो है, उसका यूज किया जाता था दांतों को भरने के लिए अमलगम का।
अगला क्वेश्चन है, हम 50 क्वेश्चन आज कंप्लीट करेंगे। कौन सा अम्ल नेत्र धावन का घटक है? Which acid is a constituent of eye wash? जो आंख वॉश किया जाता है, जो आई वॉश किया जाता है, कोई फंगल इंफेक्शन हो गया आंख में या फिर बैक्टीरियल इंफेक्शन हो गया आंख में, तो सबसे पहले आंख को धोया जाता है और आंख को धोने के लिए एक एसिड यूज किया जाता है और वो एसिड होता है बोरिक एसिड। बहुत सही रूपम, बहुत सही आपने लिखा। बाकी डी जो आंसर दे रहे हैं उनका सही आंसर है, ठीक है, बोरिक एसिड। बोरिक एसिड जो है ये नेत्र धावन के लिए यूज होता है। यदि आंखों में कोई फंगल इन्फेक्शन हो गया या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया तो आंख को साफ करने के लिए इसको यूज किया जाता है। और कभी-कभी आंखों में यदि बहुत जलन हो या फिर आंखों में धुंध सा दिखता हो या, या स्मॉग सा दिखता, तो ऐसे केसेस में आपको उसी से धोया जाता है आंख को। बोरिक एसिड बोलते हैं इसको, बोरिक एसिड। भारत में निम्नलिखित में से किस या किन विषैले रसायनों पर प्रतिबंध लगाया गया है जो शरीर के कुछ हार्मोन की नकल करते हैं और कैंसर की प्रगति की सक्रिय करते हैं? बोरिक एसिड का फॉर्मूला मुझे नहीं पता होता तो मैं बता देता, ठीक है, जल्दी बताइए। अगले पॉइंट की बात कर रहा हूं मैं। भारत में बिस्फेनॉल ए एक ऐसा जहरीला रसायन है, मनीष कुमार सिंह लिख रहे हैं बिस्फेनॉल ए, और कई भाई बहन लिख रहे हैं अलग-अलग आंसर। तो बिस्फेनॉल ए बिल्कुल सही जवाब है, आप नोट कर लीजिए जिनको नहीं पता। बिस्फेनॉल ए जिसको बीपीए कहते हैं, एक जहरीला केमिकल है जिसे हार्मोन की नकल करने के लिए जाना जाता है। इसका यदि यूज करे कोई तो कैंसर में वृद्धि हो जाती है, कैंसर सक्रिय हो जाता है और ये प्रजनन तंत्र के विकास को बाधित करता है। बाकी जो दवाएं हैं वो भी विभिन्न प्रकार के विकारों से राहत प्रदान करने में यूज होती हैं, लेकिन वो बैन नहीं है, ठीक है। लेकिन बीपीए जो है ये अंतःस्रावी विघटनकारी रसायन है जिसको पूरी दुनिया में केमिकल ऑफ कंपनी जो कंसर्न्स हैं, चिंताजनक केमिकल बताया गया और बैन है, कई देशों में बैन है। बच्चों में जो महामारी विज्ञान के अध्ययन से बीपीए जोखिम, खास करके जो हृदय रोग है या फिर किडनी का रोग है, या मधुमेह जो बच्चों में हो रहा है, मोटापा जो बच्चों में हो रहा है, वो सब बिस्फेनॉल ए के कारण हो रहा है। बिस्फेनॉल ए एक हार्मोन की नकल करने वाला केमिकल है जो सब्जियों में डाल देता है या फिर कई जगह डाल देता है, तो जो एक खास हार्मोन की जरूरत होती है उस टाइम पे उसको उसकी नकल के रूप में उसको दे दिया जाता है। ठीक है, अगले पॉइंट पे आ जाइए। नेक्स्ट, हीलियम के नाभिक के घटक कौन से हैं? हीलियम के नाभिक के घटक कौन से हैं, जल्दी बताइए। देखिए जो, हाँ चलिए, सपना चौहान ने भी आंसर दिया था, थैंक यू बेटा, आंसर दिया आपने, सही आंसर दिया जी। बिल्कुल, प्लास्टिक कंटेनर में बीपीए फ्री लिखा होता है। बीपीए को और पढ़ूँगा मैं और बेहतर जानने की कोशिश करूँगा, क्योंकि थोड़ा बहुत ही जाना हूँ, जानता हूँ अभी मैं बीपीए को, और अच्छे से जानेंगे कि कहाँ कहाँ इसको मिसयूज करते हैं लोग, क्योंकि बीपीए के कारण बच्चों में भी बहुत बीमारी हो रही है, मोटापा, मधुमेह, किडनी फेल्योर, हार्ट डिजीज। आजकल हार्ट डिजीज से डेथ ज़्यादा बढ़ गया है, तो हार्ट डिजीज से डेथ होने का मेन कारण यही तो है, युवा लोग जो नहीं कुछ खाते पीते हैं वो भी हार्ट से, हार्ट अटैक से मर रहे हैं। तो बीपीए इसका एक रीजन है। अब किस रूप में बीपीए का मिसयूज करते हैं लोग? डी आंसर है हीलियम, सही जवाब है, आप में से कोई गलती नहीं करेगा, हीलियम। अच्छा, इधर कोई और क्वेश्चन टाइप हो गया है, ये फिर पिछला क्वेश्चन टाइप हो गया है, बिस्फेनॉल ए दोबारा टाइप हो गया है। तो आज 50 क्वेश्चन ही रखते हैं, लास्ट क्वेश्चन इसको 51 कर लेते हैं। और निम्नलिखित में से कौन उष्मा का सर्वोत्तम सुचालक है? ये यूनिक क्वेश्चन है, बता ही दीजिए कौन उष्मा का सही सुचालक है, सर्वोत्तम सुचालक, उष्मा का सर्वोत्तम सुचालक। दिव्या वर्मा सी कह रही हैं, पवन जी सी कह रहे हैं। इंग्लिश में उस समय कुछ और था, यहाँ ठीक है। Among the following which is the best conductor of heat? पारा, पारा सही जवाब है, पारा, बिल्कुल जो भाई बहन पारा लिख रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। Mercury is the best conductor of heat, mercury is the best conductor of heat. और uh, एकमात्र ऐसा धातु है जो ताप और दाब के लिए निर्धारित मानक परिस्थितियों में तरल अवस्था में पाया जाता है। थर्मामीटर, बैरोमीटर, मैनोमीटर, रक्तदाब मापी, फ्लोट बल्ब, पारा स्विच, पारा रिले कई जगह यूज होता है। चलिए, तो उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है पारा। आज की क्लास इतनी ही रहेगी। अभी साइंस दो दिन चलेगा, यानी कल भी और परसों भी साइंस की क्लास होगी। इन तीन दिनों में लगभग साइंस के जितने महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, मेरी कोशिश होगी डिटेल एक्सप्लेन करूँ, चाहे दुनिया जो बोलते रहे हमें उससे फर्क नहीं पड़ता।
जो मुझे पसंद करते हैं वो पसंद ही करेंगे, और जो नहीं करते हैं उनमें मैं लाख कोशिश करूं नाच के भी दिखाऊं तो कोई घंटा फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो चलिए हम उनके लिए क्लास लेते हैं जिनको कि मेरी क्लास से कुछ फायदा है। ठीक है, थैंक यू सो मच, शुभ रात्रि।